वो फटाफट से जल्दी से अपने सभी दूसरे साथियों को भी जोड़ लीजिएगा और उसके बाद जितनी भी चीज़ें हैं उनको हम करेंगे यहाँ पर। और जल्दी से फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर देना है साथी, और पुराने साथी शेयर कर देंगे और लाइक कर देंगे वीडियो को। उसके बाद जल्दी से जितनी भी आज की 14 अगस्त की इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, उसको मैं यहाँ पर डिस्कस करूंगा आप लोगों के साथ में डिटेल में। एमसीक्यू भी होंगे, स्टैटिक जीके भी होगा। और स्टैटिक जीके देखिएगा दो तरह का स्टैटिक जीके होता है। यहाँ पर जो मैं आपको स्टैटिक जीके पढ़ाता हूँ मोस्टली वही होता है जो आपके करंट से बिल्कुल बिल्कुल रिलेट कर रहा है। और जो मैं सवा सात बजे आप लोगों को स्टैटिक जीके पढ़ाता हूँ तो वो वो स्टैटिक जीके होता है कि करंट वाला तो होता ही होता है, लेकिन कुछ दूसरी चीजें जो टॉपिक में आपको स्टैटिक जीके एग्जाम में पूछी जाती हैं। तो यहाँ पर मेरे सभी साथी मेरे साथ में जुड़ गए हैं और एक बार जल्दी से फटाफट सभी साथी एक बार चैनल को सब्सक्राइब करके आगे बढ़ जाएंगे। तो देखिएगा 14 अगस्त, और सबसे पहले मैं बता दूं कि डेली के डेली हम कितने बजे मिलते हैं दोस्तों, सुबह छह बजे। तो सुबह छह बजे आप लोगों को आ जाना है बिल्कुल एकदम शार्प। यहाँ पे बात करता हूं तो आज जो होगा इंपॉर्टेंट डांस, जैसा कि आप लोग बता रहे थे डांस पर यूं तो हमने पहले भी वीडियो की हुई है, लेकिन जैसा कि आप लोगों का कहना था कि सर सीक्वेंस में ही करा दीजिएगा, तो अभी डांस के तीन पार्ट, मतलब तीन दिन डांस चलेंगे आप लोगों के, और तीनों दिन में जो होंगे वो डांस कंप्लीट हो जाएंगे। तीन दिन है तो ज़्यादा थकेंगे भी नहीं डांस में, हालांकि डांस करने के लिए काफ़ी स्टेमिना की जरूरत होती है, लेकिन नहीं थकेंगे। आज जो स्टार्ट करेंगे हम इसमें क्लासिकल डांस से करेंगे, और सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा कि जो क्लासिकल डांस है हमारे, उनका ओरिजिनेट कहाँ से हुआ है, ठीक है, या फिर हम बात करेंगे कितने क्लासिकल डांस हैं, या जो हमारी आ, क्या कहते हैं मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर है वो उसने और कौन-कौन से आर्ट के अलावा और कौन-कौन से डांसेस को इसमें मिलाया हुआ है, तो वो सब हम आज यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। क्या यक्षगान को भी क्लासिकल डांस में रखा हुआ है या नहीं है, वो सब पढ़ने वाले हैं। या फिर जो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर है उसने आर्ट के अलावा किन डांसों को मान्यता दी है आपके क्लासिकल डांस के लिए, और क्लासिकल डांस को बेसिकली मान्यता कौन देता है, तो ये सब चीज़ें हम यहाँ पर आज पढ़ने वाले हैं। और क्लासिकल डांस जो आपके मेनली आर्ट हैं उनको तो हम पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे आज के सेशन में। तो चलिएगा जल्दी से एक बार सेशन को फटाफट से आगे बढ़ जाते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे तो अभी जो हमारा डिस्काउंट है दोस्तों वो आप लोगों का कितना है, 32% है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आप लोगों से बात करूंगा तो आपको 32% का डिस्काउंट मिलेगा। कूपन कोड आप लग, जो लगाएंगे, जो कोड आप लोग लगाएंगे वो लगाएंगे वाई वन सेवेंटी सेवन, जो कि आपका अपना कोड है adda247 डॉट कॉम पर जाकर के या अड्डा ऐप पर जाकर के। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं तो इसमें दो तीन चीजें हैं जो भी मेरे साथी हैं। देखिएगा मॉनेटरी टर्म्स में मैं बात करूं तो बैच की जो एक प्राइस है वो ज्यादा नहीं है, ये तकरीबन नौ सौ रुपए के आसपास आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है।
जो आप लोगों का 24 अगस्त से स्टार्ट हो रहा है। सेम महापैक है, तो महापैक आपका लगभग लगभग 1600। अब देखिएगा किसी वजह से आप क्या करेंगे, आप इसको बैच को परचेज करेंगे, लेकिन ये बैच क्या होगा कि एक टाइम पर आकर के खत्म हो जाएगा, उसकी रिकॉर्डेड वीडियो आप लोग देख पाएंगे एक साल तक, आठ महीने तक। तो यहां पर क्या है कि अगर मैं बोलूंगा, और फिर बाद में आपको टेस्ट सीरीज की जरूरत भी होगी, जो कि अभी जो टेस्ट सीरीज आपको मिल रही है वो पांच सौ रुपए की है, सेम कूपन कोड लगा करके पांच सौ प्लस पांच सौ समथिंग की है। तो यहां पर अगर आप पहले ही महापैक को ले लोगे तो आपको क्या हो जाएगा, सारे तो जितने भी नए लाइव कोर्स आएंगे वो सब आपको मिलेंगे। आने वाले टाइम में कोई जीएस स्पेशल आएगा वो भी आपको इंक्लूड हो जाएगा एक साल के अंदर अंदर। और जो आप लोगों का ये है तो इसके अंदर क्या हो जाएगा, आपका सारा टेस्ट सीरीज भी और जो रिकॉर्डेड वीडियो हमारी पड़ी है नौ हजार से ज्यादा, वो भी इसके अंदर आप लोगों को तो कवर हो जाएंगी। तो जिन मेरे साथी को अगर सीरियसली मोड में आप तैयारी कर रहे हैं तो यहां पर इन्वेस्टमेंट करिएगा अपने टाइम का, मतलब जो टाइम है, जो आपकी मेहनत है, उसका मेनली इन्वेस्टमेंट है। मॉनेटरी टर्म्स में ये अगर मैं बात करूंगा तैयारी करने के लिए कोई मतलब ज़्यादा बड़ी वैल्यू नहीं वैसे हो सकती है, लेकिन फिर भी अगर मैं एक उसके एस्पेक्ट में बात करूं जो आपको चीजें इसके अंदर मिल रही हैं, उस एस्पेक्ट में अगर मैं बताऊं तो सोलह सौ रुपये आप लोगों के लिए ज़्यादा नहीं। लेकिन एक चीज़ और है दोस्त, इसको ना खरीद के कुछ होते कि रख लेते हैं, कल पढ़ेंगे, परसों पढ़ेंगे, तरसों पढ़ेंगे, तो आप इसको ना जब अपना पक्का मन बना लो कि हाँ आप तैयारी करनी है तभी इसके मेनली पर्पज मेरा ये नहीं कि भाई कि नहीं मतलब जो पढ़े ना पढ़े बस इन बच्चों को आप लोग ये चीजें बता दो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपको जिस दिन से पढ़ना है ना, आपको लग रहा है कि मैं चार दिन बाद पढ़ूंगा, तो चार दिन बाद आप इसको खरीदना, आज मत खरीदना, ठीक है। क्योंकि जब आप पक्का मन बना लो, क्योंकि खरीद के साइड में रखा रहेगा, चीजें छूटती जाएंगी, बर्डन बढ़ता जाएगा, प्रेशर आप लोगों के ऊपर बढ़ता जाएगा, तो उस चीज को ध्यान रखिएगा। कोड आप यूज करेंगे वाई वन सेवेंटी सेवन, ये सारी चीजें। बाकी ऐप डाउनलोड करके आप मुझे भेजते रहिएगा, लगातार कुछ स्टूडेंट भेज भी रहे हैं, दो दिन से मैं देख नहीं पाया हूं टाइम के चलते, लेकिन आज मैं सबका देखूंगा। तो जो क्विज का आप लोग मेरे को भेजते हो कि सर इतने मार्क्स है, इतने मार्क्स है, तो वो सारी चीजें हम बात करेंगे, ठीक है। चलेगा। सेम आरआरबी एनटीपीसी वालों के लिए है, ये भी महापैक है और ये भी आप लोगों का जो कोर्स है वो 24 मार्च से हमारा शुरू हो रहा है। आगे बात करेंगे तो सेशन की शुरुआत करते हैं और सेशन की शुरुआत करने के लिए मैं आप लोगों को बता दूं कि देखिएगा जो आज का हमारा सेशन रहने वाला है उसमें स्टेट अवेयरनेस उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में कल हमने रिसर्च इंस्टीट्यूट्स पढ़े थे और आज हम पढ़ेंगे उत्तर प्रदेश के अंदर आप लोगों का कुछ Current Affairs उत्तर प्रदेश से जुड़ी कुछ खबरें हम यहाँ पर पढ़ेंगे, ठीक है। बाकी आपका जो सेशन है वो वैसा ही सेम रहने वाला है कि सबसे पहले एक मॉर्निंग मोटिवेशन के साथ हम शुरुआत करेंगे। और आज की मॉर्निंग मोटिवेशन क्या है कि कभी भी आप अपने जो आ, क्या कहते हैं, जो आपने एक लक्ष्य अपना डिसाइड कर लिया, जो रास्ता आपने एक डिसाइड कर लिया, उसी पर आप लोगों ने हमेशा चलना है। हर डे बाय डे अपने गोल को चेंज मत करिएगा। नहीं जैसे गोल को चेंज कर लिया, नहीं आज मुझे इतना पढ़ना था, नहीं नहीं टाइम निकल गया, अब मुझे इतना पढ़ना है, तो उसको चेंज मत करिएगा। सबसे पहले will power, dedication अपने अंदर लाइएगा, ठीक है। एक आप लोगों को सबसे पहले रेगुलर होने की जरूरत है।
आप रेगुलर हो गए तो फिर आपके अंदर डेडिकेशन खुद ब खुद आ जाएगी, और जब आपके अंदर डेडिकेशन आ गई तो आपकी will power खुद ब खुद बढ़ जाएगी। बस यही स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, बाकी हर कोई, मैं और आप में कोई फर्क नहीं है, सब एक जैसे हैं। चलेगा, सेशन की शुरुआत करते हैं और शुरुआत करने के साथ ही मैं आपको बता दूं 13 अगस्त को, तो 13 अगस्त को आप लोगों का जो डे मनाया गया था वर्ल्ड ऑर्गन डोनेशन डे, विश्व अंगदान दिवस। आज काफी सारी अच्छी चीजें होने वाली हैं, तो एक बार जल्दी से शेयर कर दो और लाइक कर दो फटाफट से, और जल्दी से सेशन को, एक धमाकेदार सेशन को हम शुरू करते हैं, ठीक है। लाइक अभी खड़े हैं, ठीक है, और मतलब लाइक अभी हाथ खड़े हैं, वो पढ़ रहा था, लाइक अभी कम है तो लाइक को एक बार जल्दी से बढ़ा दीजिएगा, ठीक है। तो वर्ल्ड ऑर्गन डोनेशन डे, विश्व अंगदान दिवस आप लोगों का, ये कब आप लोगों का मनाया जाता है? ये मनाया जाता है आप लोगों का 13 अगस्त को। काफी इंपॉर्टेंट डे है, लेकिन बस अगर मैं बात करूं तो इतना ही इंपॉर्टेंट बनता है कि वर्ल्ड ऑर्गन डोनेशन डे कब मनाया जाता है, तो दोस्तों ये मनाया जाता है 13 अगस्त को। यहीं पर अगर मैं आप लोगों से थोड़ा कुछ पूछने लगूं किसके बारे में दोस्त, 12 अगस्त के बारे में, तो 12 अगस्त को आप लोगों का क्या मनाया जाता है वो चीज पूछूंगा जो आपको आती है, ठीक है। तो जल्दी से मुझे बता दीजिएगा 12 अगस्त को क्या मनाया जाता है। तो 12 अगस्त को हमारा जो मनाया जाता है, यहां पर हम बात करेंगे, एक तो हमारा एलिफेंट डे है, एलिफेंट डे सभी लोग जानते हैं, और साथ में आप लोगों का 12 अगस्त को क्या मनाया जाता है, यूथ डे। लेकिन यूथ डे कौन सा वाला है? ये सर इंटरनेशनल यूथ डे है हमारा, जो अंतरराष्ट्रीय यूथ डे है ये वो है हमारा। तो यहां पर सारी चीजें समझ गए। अगर मैं आप लोगों से पूछने लगूं कि एलिफेंट का जो हॉस्पिटल है वो आप लोगों का कहां पर है, या फिर जो हमारा इस बार का नेशनल यूथ डे था जो कि आप लोगों का 12 जनवरी को सेलिब्रेट होता है, ये हमारा नेशनल यूथ डे कौन सी सिटी में सेलिब्रेट हुआ था? तो लखनऊ में सेलिब्रेट हुआ था। और जो यूथ फेस्टिवल था आप लोगों का लखनऊ में चला था 5 दिन, उसको इनोग्रेट किया था किसने? नरेंद्र मोदी जी ने। ओके जी, तो आपको 2-3 चीजें याद रखनी है जो इस बार का, क्योंकि देखो चीजें पुरानी है लेकिन वो आपको पूछी जा सकती है, ठीक है, क्योंकि जनवरी है, जनवरी ज्यादा पुराना नहीं मानते हम यहां पर। तो यहां पर देखिएगा हॉस्पिटल कहां पर है, एक बार मुझे बता देंगे। तो यहां पर फोर्ट, बिल्कुल बहुत बढ़िया, मथुरा मथुरा मथुरा, तो मथुरा आगरा नहीं दोस्त, मथुरा, थोड़ा सा और आप लोगों को क्या कहते हैं पीछे आना पड़ेगा, तो यहां पर मथुरा मथुरा मथुरा, ठीक है, चलिएगा। अब यहां पर ये सारी चीजें हो गई, लेकिन अगर मैं बात करूंगा 12 अगस्त के साथ साथ ऐसे ही 10 अगस्त की, तो 10 अगस्त की जो है आप लोगों का उस दिन तो था हमारा लॉयन डे, और लॉयन सफारी, एक एटा लॉयन सफारी जो कहां पर है आप लोगों की, अगर मैं बात करूंगा जो इटावा लॉयन सफारी है वो आप लोगों की कहां पर है, यूपी में आप लोगों की ओपन हो चुकी है। तो ये जो इटावा लॉयन सफारी है, यहां के अंदर जो लॉयन लाए गए हैं वो कौन से नेशनल पार्क से लाए गए हैं, तो गिर नेशनल पार्क जो कि आप लोगों का कहां पर है दोस्तों, गुजरात के अंदर है। तो इटावा लॉयन सफारी आप लोग समझ गए, जिसको हम लॉयन को बिग कैट भी बोलते हैं। अगर आपको डे पूछ लिया गया कि कैट डे कब मनाया जाता है, इंटरनेशनल कैट डे, तो दोस्तों इंटरनेशनल कैट डे जो है वो 8 अगस्त को मनाया जाता है, लेकिन अगर वो ये पूछते हैं कि बिग कैट डे, तो बिग कैट डे जो है आप लोगों का वो आपका कब आ जाएगा? 10 अगस्त को। कई बार एक दो जगह इसको बिग कैट डे के रूप में भी उन्होंने लिखा हुआ है, तो वैसे जनरली लॉयन के रूप में ही पूछा जाएगा, लेकिन बिग कैट डे के रूप में भी पूछा जा सकता है। तो ये सारी चीजें हैं। अब आज का यहां से आपका एक होमवर्क बनता है और वो होमवर्क आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है कि अभी जो कल की हम बात करें, कल है 15 अगस्त और दोस्त कल 15 अगस्त को हम क्लास करेंगे और कल एक काफी स्पेशल क्लास मैं आप लोगों के साथ में करूंगा, तो उसको भी आप लोगों ने क्या रखना है, ध्यान रखना है। तो यहां पर 15 अगस्त, तो जो 15 अगस्त है ना हमारा 2020 की मैं बात करूंगा, 15 अगस्त 2020 को कौन से नंबर का हमारा क्या होगा दोस्तों? स्वतंत्रता दिवस। गणतंत्र मत लगा देना, ठीक है। तो 15 अगस्त 2020 हमारा इंडिपेंडेंस डे या स्वतंत्रता दिवस कौन से नंबर का होगा ये आप मुझे आज बताओगे, कमेंट करके बताओगे जल्दी से, गलत मत बताना जल्दबाजी में, आराम से सोच करके समझ करके बता दीजिएगा। 1947 में हमारी कंट्री क्या हुई थी? आजाद हुई थी। तो ये सारे के सारे आप लोगों के बन जाएंगे। लेकिन अगर मैं पूछने लगूं आपसे कि ब्लड डोनर डे कब मनाया जाता है, तो आंसर कर देंगे फटाफट से। हमारे जो टाइगर की संख्या, चुड़ैल की मौसी बिल्कुल कह रहे हैं 2967 टाइगर की संख्या है, ठीक है, ओके। आगे बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन देखिएगा सीधे कहां से आया है, गोवा से आया है, ठीक है। तो गोवा से सीधा क्वेश्चन आप लोगों का क्या क्या आया है, देखो गोवा के केले आ गए हैं आपके पास और गोवा का खाजा आ गया है, खाजा मतलब एक मिठाई टाइप है, ठीक है। और अगर मैं इसी तरह से बात करूंगा तो ये आप लोगों के क्या है, हरमन चिली आ गया। तो देखो यहां पर क्या है आप लोगों का कि चिली को खाने की ताकत देगा केला, ठीक है, और जब चिली खा लेगा तो मुंह जलेगा तो मीठा भी खा लेंगे। तो तीन चीजों को क्या मिला है, जीआई टैग मिला है। आपके इम्तिहान की घड़ी शुरू हो गई है, आप जिस स्टेट से बिलोंग करते हैं अपने स्टेट का नाम लिख करके, ठीक है, आप साथ में यह भी लिखेंगे कि हमारे स्टेट के ये जीआई टैग है। तो मैंने जीआई टैग आप लोगों को पढ़ा रखे हैं, फिर दोबारा से उनका रिपीटेशन में लेकर के आऊंगा, तो मुझे बता दीजिएगा। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए कि गोवा, तो देखिएगा जो गोवा है, गोवा की हरमाल चिली, हरमाल चिली मतलब गोवा की जो हरमाल चिली है वो मिर्च है वहां की, और मोइरा केले, तो मोइरा केले और ख्वाजा, तो बेसिकली ख्वाजा है ये, ठीक है, तो ये मिठाई है एक तरह की। ख्वाजा को भौगोलिक संकेत रजिस्ट्री से आप लोगों का क्या मिला है, जीआई टैग मिला है। सबसे पहले मेरे जो साथी आज मेरे साथ में नए जुड़े हैं और उनको ये नहीं पता कि भाई जीआई टैग किसको कहते हैं, तो सबसे पहले तो मैं जीआई टैग के बारे में बता दूं आप लोगों को। तो जीआई की फुल फॉर्म क्या होती है, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन, भौगोलिक संकेत, जैसा कि आपको यहां पर लिखा हुआ है और हरे पेन से अब हम लिखेंगे, ठीक है। तो यहां पर जो ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग है, किसी विशेष जगह की, किसी विशेष उत्पाद को या किसी जगह के विशेष उत्पाद को क्या मिलता है, भौगोलिक इंडिकेशन टैग मिलता है, जो जहां की फेमस चीज होती है और वहां पे उसका प्रोडक्शन अच्छा होता है और यूनिक भी होती है वो वहां की। तो जैसे कि अगर मैं बात करूंगा तो जैसे आपका मोइरा बनाना है, तो मोइरा के बनाना को एक विशेष जगह के विशेष उत्पाद को आप लोगों का क्या है, जीआई टैग दिया जाता है, उसकी पहचान को बढ़ाने के लिए, वहां पे उसके प्रोडक्शन को और बढ़ाने के लिए, उसकी पहचान को वर्ल्ड लेवल तक पहुंचाने के लिए। और इससे क्या होता है कि जो इनडायरेक्टली अगर मैं एग्रीकल्चर प्रोडक्ट है तो किसानों को फायदा होता है, और दूसरा कोई प्रोडक्ट है तो जिस भी मतलब वो इंडस्ट्री से जुड़ा है उसको ऑटोमेटिकली वो फायदा पहुंचता है। तो यहां पर एक दो चीजें और मैं आपको बता दूं कि जो जीआई टैग है उसको भारत में गवर्न कौन कर रहा है, तो यहां पर भारत में उसको गवर्न कर रहा है डब्ल्यूटीओ, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। और अगर मैं बात करूंगा तो यहां पर आप लोगों को मान्यता तो देखो भारत सरकार ही देती है, लेकिन डब्ल्यूटीओ भी उसको गवर्न करता है। डब्ल्यूटीओ आपका उन्नीस सौ पचानवे में बना था, यह बात आप लोगों को याद रखनी है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। अब यहां पर अभी तीन को जो मिला है तो मैं आप लोगों को बताता हूं, हरमाल चिली है जिसमें मोइरा बनाने और ख्वाजा। तो ख्वाजा एक तरह की मिठाई है, मोइरा बनाना आप जानते ही हो, हरमल चिली क्या है, मिर्च है दोस्तों। अच्छा, अगर मैं यहां पे बात करूंगा तो दो तीन चीजें और निकल करके आएंगे जिनको रिसेंटली जीआई टैग मिला था। तो यहां पर मैं आप लोगों के कमेंट भी बीच-बीच में पढ़ रहा था जो आप लोगों ने लिखे हैं। तो यूपी का टेराकोटा, टेराकोटा देखो दोस्त यहां पे आपने गलत कर दिया थोड़ा सा, टेराकोटा ग्राइंडर को नहीं मिला, टेराकोटा को मिला है। टेराकोटा और टेराकोटा ग्राइंडर दो अलग चीजें हैं। जैसे बता देता हूं मैं आपको कि जो, अ, यूपी में एक जगह है, सभी लोग जानते होंगे, गोरखपुर। तो गोरखपुर का जो टेराकोटा है, अच्छा मुझे बताएंगे कि इस टेराकोटा कौन नहीं जानता, जो मिट्टी के आप लोगों के एक तरीके की मूर्तियां होती हैं या मिट्टी के आप लोगों के जो बर्तन होते हैं, जो मिट्टी से चीज बनाई जाती है या मिट्टी जो बन रही है वो आपकी टेराकोटा है। तो मतलब जो उस तरह की जो मूर्तियां बनाई जा रही हैं, उस तरह के जो स्कल्पचर बनाए जा रहे हैं, वो सभी आप लोगों के क्या है, टेराकोटा है। तो टेराकोटा को जो जीआई टैग मिला है वो यूपी, उत्तर प्रदेश, गोरखपुर से। और टेराकोटा ग्राइंडर क्या है, वो वाराणसी में लॉन्च हुआ था। टेराकोटा वाली जो मिट्टी होती है ना उसको ग्राइंड करके वापस यूज करने के लिए। ओके, यहां पर जो टेराकोटा हो गया ये हो गया। उसके बाद हमें जो दूसरा जीआई टैग मिला था दोस्तों वो मिला था केसर का। और केसर का कहां से मिला था, जम्मू एंड कश्मीर से। तो जम्मू एंड कश्मीर से हमें केसर का जीआई टैग मिला था। और एक मिला था हमें ब्लैक राइस का। ब्लैक राइस मतलब काला चावल, और ब्लैक क्या होती है, मनी होती है। तो ब्लैक मनी तो मतलब ये कहां से था आप लोगों का, मणिपुर से था, ठीक है। और अगर मैं बात करूंगा तो तमिलनाडु, तमिलनाडु की एक मिठाई आप लोगों की जो कि चिक्की जैसी मिठाई होती है आप लोगों की, तो ये थी आप लोगों की कदलई। तो कदलई मिठाई जो है आप लोगों की वो तमिलनाडु की। इन चार को रिसेंटली जीआई टैग दिए गए थे, लेकिन इनके अलावा भी और क्या जीआई टैग है तो उसको हम देखेंगे। आज हमारा जो फोकस होगा आगे जैसे ही स्टेट आएंगे तो स्टेट के जीआई टैग को आज हम डिस्कस करते चलेंगे ताकि आप लोगों को और ज्यादा क्लैरिटी मिल जाए। ओके, अब यहाँ पे झारखंड, तो जो झारखंड है ना हमारा, तो झारखंड की जो पेंटिंग, ये पेंटिंग आप लोगों को दिख रही होगी, तो ये पेंटिंग, इस पेंटिंग को क्या बोलते हैं? सोहराय खोवर। तो सोहराय खोवर जो पेंटिंग है आप लोगों की, ये कहाँ की है? झारखंड से इसको जीआई टैग मिला है, याद रखेंगे इस चीज को। अगर मैं बात करूं, एक पारंपरिक और अनुशासनिक भित्ति कला है ये, मतलब एक ट्रेडिशनल एंड जो रिचुअलिस्टिक म्यूरल आर्ट है आप लोगों की, मतलब एक अगर मैं बात करूं तो ट्रेडिशनल आर्ट है, काफी टाइम से चली आ रही है और अब इसको यूनिक मान करके झारखंड की अगर मैं बात करूं तो यहां पर इस पेंटिंग को क्या दे दिया गया है? जीआई टैग दे दिया गया है, याद रखिएगा। कई बार को बहुत से हमारी चीजें जो विलुप्त होती जा रही है उनको जीआई टैग मिल जाने के कारण वो फिर से रिवाइव हो जाती हैं, फिर से उनमें जान में जान आ जाती है, तो वो सारी चीज मतलब फिर से उनकी वैल्यू जो है वो बढ़ जाती है। यहाँ पे झारखंड के सीएम का नाम और झारखंड के गवर्नर का नाम आप लोग मुझे बताएंगे अभी के अभी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। अगला जो क्वेश्चन आप लोगों का है वो है सीधा तेलंगाना से। तो भाई तेलंगाना, तेलंगाना में अगर हम बात करेंगे तो तेलिया रुमाल क्लोथ, मतलब जो तेलिया रुमाल क्लोथ है उसको क्या मिला है आप लोगों का? जीआई टैग मिला है। भाई तेलंगाना है, तेल है, तो तेलिया ही रुमाल है आप लोगों का। तो जो तेलिया रुमाल कपड़ा है और कपास जो हस्त, अगर हम बात करें, अभी हमने एक हैंडलूम डे नहीं मनाया था, ठीक है, तो ये उसी तरह का मतलब क्या है कि मतलब हाथों से ही बनाया जाता है, ये हस्त निर्मित काम है आप लोगों का, एक काफी मतलब एक टफ वर्क है ये आप लोगों का, जो तेलंगाना का तेलिया रुमाल है। क्वेश्चन पूछा जाएगा तेलिया रुमाल क्लोथ को कहां से जीआई टैग मिला, और बच्चे लगा देते हैं गुजरात। तो तेलिया रुमाल गुजरात नहीं है, नाम से ही पता लग रहा है, तेलिया मतलब तेलंगाना, और तेलंगाना के सीएम का नाम केसीआर राव और यहां की गवर्नर का नाम क्या है आप लोगों का? तमिलिसाई सुंदरराजन, जो कि आप लोगों का 2 जून 2014 को बना था। और यहां का जो नेशनल पार्क है that is Mrugavani, Mrugavani national park है, याद रखेंगे। और हैदराबाद इसकी कैपिटल है, जहां पर सबसे बड़ा मेडिटेशन सेंटर है। अगर आपसे कोई पूछने लगा कि सबसे बड़ा मेडिटेशन सेंटर कहां पर है वर्ल्ड का, तो वो आपका हैदराबाद है। और जो स्पेस म्यूजियम हमारा बन रहा है वो भी हमारा कहां पर है? हैदराबाद के अंदर है। ये चीजें आपको याद रखनी है। हमारा फिश रिसर्च इंस्टीट्यूट कहां पर है, और फिश से मिलता है पोषण, तो हमारा जो नेशनल न्यूट्रिशन इंस्टीट्यूट है, नेशनल न्यूट्रिशन इंस्टीट्यूट या फिश रिसर्च इंस्टीट्यूट हमारा, ये दोनों के दोनों हमारे हैदराबाद के अंदर आप लोगों को मिल जाएंगे। आगे बात करेंगे फटाफट से, तो यहां पर तंजावुर नीति वर्क्स है, तो ये आपका आज का जो है चार मैंने पहले बताए, चार ये जीआई टैग बताए, तो आगे चलेंगे। तंजावुर नीति वर्क्स ये वो हैं जो रिसेंटली दिए गए हैं, तो मैं आप लोगों को क्या है ये आपके लिए बनेगा होमवर्क, होमवर्क, होमवर्क। ये तंजावुर नीति वर्क्स जो है ये कहां से है, इसीलिए मैंने इसको नहीं लिखा यहां पर, तो आप मुझे बताएंगे। अब नेटिव वर्क आप लोगों को पता लग रहा है, देखिएगा ये इस तरह से जो बना हुआ है आप लोगों का, ये नेटिव वर्क हम इसको बोलते हैं। ये आपके लिए होमवर्क है, इसका आंसर आपको होमवर्क के तौर पर करना है। स्पेस पार्क केरल है लेकिन म्यूजियम हैदराबाद है। ओके, दोनों में याद रखना है, कंफ्यूज नहीं होना। और यहाँ का आज का लास्ट जीआई टैग है जो कि आप लोगों का तमिलनाडु से आ रहा है सीधा। तो तमिलनाडु, सर तमिलनाडु से और क्या-क्या जीआई टैग है, तो पहले दूसरे जीआई टैग को पढ़ लेते हैं। तमिलनाडु की एक आप लोगों की क्या है, कडांगी साड़ी। तो जो कडांगी साड़ी है वो तमिलनाडु का जीआई टैग है। साथ में अगर हम बात करेंगे तमिलनाडु के डिंडीगुल के ताले, तो जो डिंडीगुल के ताले आप लोगों के हैं तो वो भी आपका जीआई टैग है। और यहां पर जो आप लोगों का क्या है, तमिलनाडु के जो आपका अम्ब्रामवुर वुड कार्विंग है, तो मतलब ये जो लकड़ी का काम है ना, लकड़ी में कलाकारी है, ये भी आप लोगों का कहाँ का है, तमिलनाडु का है। ये चीज आप लोगों को याद रखने हैं, ठीक है। चलेगा, तंजावुर नीति वर्क सम्राट 2.0, इट्स योर होमवर्क, तभी मैंने वहां पे कुछ भी नहीं लिखा था, तो इट्स योर होमवर्क आपका होमवर्क है ये, तो इसके आगे क्वेश्चन मार्क जो है वो मैं लगाऊंगा, ठीक है। होमवर्क का आंसर करना ही नहीं चाहते हैं आप लोग, तो मैं बीच में भी होमवर्क दूंगा अब आप लोगों को, ठीक है। चलिएगा, तो कदांगी साड़ी हो गए और अभी भी एक कदली मिठाई मैंने आप लोगों को पढ़ाया ही था। चलिएगा आगे चल पड़ते हैं फटाफट से। आज की जो अगली न्यूज है तो उस न्यूज पर हम चलेंगे और यहाँ पे काफी इंपॉर्टेंट जो आपको बताने वाला हूं ना उसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लेंगे। देखिएगा, एक student entrepreneurship programme has been rolled out by the NITI Aayog Atal Innovation Mission in collaboration with Dell Technology. छात्र उद्यमिता कार्यक्रम जिसका 2.0 मतलब दूसरा इसका संस्करण है, ठीक है, के को डेल टेक्नोलॉजी के सहयोग से नीति आयोग ने अटल इनोवेशन मिशन द्वारा शुरू किया है। मतलब मेरा क्वेश्चन क्या बनेगा कि एक आप लोगों का स्टूडेंट एंटरप्रेन्योरशिप प्रोग्राम है जिसका कौन सा संस्करण है, सेकंड संस्करण है, और इसको शुरू किसके साथ में किया है सर, माइक्रोसॉफ्ट के, गूगल के, डेल के या आईबीएम के, एसेंचर के। तो आंसर क्या बन जाएगा आप लोगों का, डेल के साथ में शुरू कर जाएगा। और जो आप लोगों का एक मिशन है ना नीति आयोग का, अटल इनोवेशन मिशन, ठीक है, उसके तहत इसको क्या किया गया है, शुरू किया गया है। अब यहां पर दो तीन चीजें आप लोगों को पढ़नी पड़ेंगी, जैसे आ गया नीति आयोग, तो नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है यहां पर, तो नीति आयोग के जो आप लोगों के चेयरपर्सन हैं उनका नाम क्या है, देखो हमेशा वो पीएम होंगे और पीएम का नाम क्या है, नरेंद्र मोदी। लेकिन यहां पर अगर मैं वाइस चेयरमैन की बात कर दूंगा तो जो वाइस चेयरमैन है हमारे उपाध्यक्ष जिनको हम बोलते हैं वो है हमारे राजीव कुमार। क्या नाम है उनका, राजीव कुमार। लेकिन एक बात और मैं आपको यहां पे बता दूं कि राजीव कुमार के साथ साथ ये आप लोगों के जो राजीव कुमार है उनको जो दर्जा मिला हुआ होता है वो कैबिनेट मिनिस्टर का दर्जा मिला हुआ होता है। किसका दोस्तों, जो हमारे कैबिनेट मिनिस्टर हैं उनका दर्जा यहां पर प्राप्त होता है नीति आयोग के वाइस चेयरमैन को।
मैं थोड़ा सा घुमा दूंगा आप लोगों को। अगर क्वेश्चन ये पूछ लिया जाए एक वर्ड के साथ में कि who is the de facto chairman of NITI Aayog, question बता दीजिएगा। मैंने आप लोगों को बताया क्या कि नीति आयोग के जो आप लोगों के चेयरपर्सन है वो कौन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, ठीक है। और ये एक्स ऑफिशियो चेयरमैन है, एक्स ऑफिशियो मतलब पदेन अध्यक्ष हैं, ठीक है। वाइस चेयरमैन जो है आप लोगों के राजीव कुमार है, जिनको कैबिनेट मंत्री का दर्जा प्राप्त है, याद रखेंगे। और जो आप लोगों के क्वेश्चन मेरा एक ही, who is the de facto chairman या कौन डिफेक्टो चेयरमैन है नीति आयोग के। नीति आयोग की फुल फॉर्म मैं आप लोगों को बता देता हूं, नेशनल इंस्टीट्यूशन, नेशनल इंस्टीट्यूशन, ठीक है, for transforming India, for transforming India. एक दो स्टूडेंट पूछ रहे थे तो मैंने बता दिया आप लोगों को। और ये आप लोगों का 1 जनवरी 2015 से, इससे पहले प्लानिंग कमीशन चलता था। प्लानिंग कमीशन मतलब योजना आयोग। योजना आयोग कितनी योजना आयोग आने के बाद बंद हो गया था। तो जिस टाइम पे हमारी 12वीं पंचवर्षीय योजना चल रही थी उसी दौरान उसको क्या कर दिया गया था, बंद कर दिया गया था, याद रखेंगे इस चीज को। अच्छा, यहां पर एक पर्सन और होता है सीईओ। सीईओ कौन होते हैं? चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, और उनका नाम क्या है? अमिताभ कांत। क्या नाम है दोस्तों? अमिताभ कांत। सर ये किसके इक्विवेलेंट माने जाते हैं? तो दोस्तों जो हमारे सेक्रेटरी होते हैं, जो हमारे सचिव होते हैं, तो उनके इक्विवेलेंट माना गया है किसको? अमिताभ कांत को। मतलब जो अमिताभ कांत है उनकी पोस्ट किसके इक्विवेलेंट है? हमारे जो आ, क्या कहते हैं सेक्रेटरी सचिव होते हैं। और जो राजीव कुमार की पोस्ट है वो हमारे कैबिनेट मिनिस्टर के इक्विवेलेंट मानी गई है, याद रखेंगे। तो स्टूडेंट एंटरप्रेन्योर्स प्रोग्राम को बढ़ावा देने के लिए डेल के साथ में समझौता साइन किया है, याद रखेंगे, ठीक है। और पिछली बार ये जो मीटिंग हुई थी ना, ये निविडिया के साथ में हुई थी। जो आप लोगों का निविडिया है ना, निविडिया कंपनी, वो याद नहीं रखना, मैं बता रहा हूं वैसे ही। तो जेनसन हुआंग उस निविडिया के फाउंडर हैं। निविडिया अक्सर आप लोग जब लैपटॉप वगैरह देखते हो ना, तो एक लोगो लगा होता है निविडिया का, तो आप वो क्या होता है बेसिकली ग्राफिक कार्ड्स में डील करती है। जो ग्राफिक कार्ड्स वगैरह निविडिया के वो काफी अच्छे आते हैं, तो वहां पे डील करती है, तो मैं आप लोगों को बता रहा था, ठीक है, जल्दी से। ओके, बिल्कुल, हाँ, तो यहाँ पर सारी चीजें क्लियर हो रही है। जो साथी नए मेरे साथ में जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वीडियो को लाइक भी कर देंगे। ओके, तो ये आप लोगों को चल गया। टेक्नोलॉजी डे 11 मई है, बहुत बढ़िया, शानदार, ठीक है। तो यहाँ पर मौसी मौसी हो रहा है। अगला क्वेश्चन तो देखिएगा, यहाँ पर दो चेहरे आप लोगों के सामने आ गए हैं। एक आप लोगों के सामने आपके रॉक स्टार और दूसरे डबल रॉक स्टार, मतलब हमारे अक्षय कुमार, ठीक है। तो यहाँ पे जो फोर्ब्स है ना अपना, फोर्ब्स को आप सभी लोग जानते हैं। तो फोर्ब्स ने द हाईएस्ट पेड एक्टर की जो लिस्ट है वो जारी की है, मेल वाली। अब ये मेल वाले में पढ़ रहे हैं, तो फोर्ब्स ने द हाईएस्ट पेड जो एक्टर्स हैं आप लोगों के, उनकी एक सूची जारी की है, और जिसमें बताया कि भैया सबसे ज्यादा हाईएस्ट पेड जो एक्टर हैं वर्ल्ड में, वो आप लोगों के डेन जॉनसन है और ये पिछली बार भी थे, ठीक है। तो ये आप लोगों के क्या है, डेन जॉनसन है, इनको नजर ना लगे ताकि यहां पर एक बिंदी लगा दीजिएगा, ठीक है, चलेगा। तो ये डॉन जॉनसन बन गए आप लोगों के, क्या बन गए, पहले सबसे हाईएस्ट। और अपने जो इकलौते भारतीय हैं टॉप टेन में, वो हैं दोस्तों अक्षय कुमार, और वो कौन से नंबर पर हैं, तो ये आप लोगों के जो हैं आपके छठे नंबर पर हैं। तो अक्षय कुमार की रैंक आपको याद रखनी है, इकलौते वही हैं, और नंबर वन पे कौन है वो आपको याद रखना है। लेकिन अगर क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमा दिया जाएगा तो क्वेश्चन किस तरह का पूछ लिया जाएगा, क्वेश्चन ये पूछ लिया जाएगा कि जो अक्षय कुमार है उनकी नेटवर्थ कितनी है, आप लोगों की अर्निंग कितनी है। तो उनकी अर्निंग जो है 48.5 मिलियन डॉलर है। ओके, तो 48.5 मिलियन डॉलर है, ये अक्षय कुमार की है। और पहले वाले की कितनी है, 87.5 मिलियन डॉलर। तो ये दोनों चीजें आप लोगों को यहाँ पे याद रखनी है, ये सारे के सारे, और कोई नाम याद नहीं रखना, इन दोनों की आप लोगों को अर्निंग भी याद रखनी है, ठीक है। और ये जो फोर्ब्स है ना, जिसके, जिसने सारी बातें बोल दी हैं, इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यू जर्सी के अंदर है। कहां पर है दोस्तों, न्यू जर्सी के अंदर। ये पूछा जाता है, कई बार एग्जाम का पार्ट बन जाता है। ओके, अक्सर आगे चलेंगे फटाफट से, तो अगला क्वेश्चन जो आ जाएगा वो सीधे असम से आप लोगों के पास आ रहा है। और असम की जो सरकार है उन्होंने एक जो अरुणोदय योजना है उसको शुरू किया है। तो यहां पे दो तीन चीजें आप लोगों के सामने आ जाएंगी, ध्यान से समझेंगे। अगर आपसे पूछा जाएगा अरुणोदय योजना तो किसके लिए शुरू की है असम ने, तो ये नहीं बोलेंगे कि अरुण के लिए की है भाई, ठीक है। अरुणोदय योजना जो शुरू की है वो शुरू की है असम सरकार ने, और जो असम सरकार है उसने किसके लिए, जो वुमेन एम्पावरमेंट है उनको बढ़ावा देने के लिए। इसके अंदर क्या है मेरे दोस्तों, ये स्कीम उनके लिए है जिन महिलाओं की इनकम दो लाख रुपए से कम है ईयरली, जिनको दो लाख रुपए से कम जिनकी इनकम है असम के अंदर, उनके लिए बेसिकली ये योजना शुरू की गई है। उनको तरह-तरह की फैसिलिटी प्रोवाइड करवाई जाएंगी और वुमेन एम्पावरमेंट को बढ़ावा देने के लिए अरुणोदय स्कीम है। तो क्वेश्चन ज्यादा स्टेट स्कीम से बस ये बनता है कि जो अरुणोदय स्कीम है वो किसकी है, तो आप लोग बताएंगे असम सरकार की है, किसके लिए है, तो वुमेन एम्पावरमेंट के लिए है। अगर ये केंद्र की स्कीम होती तो इसके बारे में बाकी चीजें भी हमें डिटेल में पढ़ने की जरूरत पड़ती, लेकिन अभी नहीं है। आपको पूछा जाएगा धनवंतरी योजना, तो अगर आपसे पूछा जाएगा, देखो अब धनवंतरी योजना, तो धनवंतरी जो योजना है वो भी आप लोगों की असम ने शुरू की है, लेकिन धनवंतरी रथ पूछ लेता तो हम क्या लगा देते, अहमदाबाद लगा देते। और केवल धनवंतरी पूछ लेता कि धनवंतरी अवार्ड किसमें दिया जाता है, तो धनवंतरी अवार्ड जो दिया जाता है वो मेडिकल साइंस में दिया जाता है, चिकित्सा के लिए दिया जाता है, याद रखेंगे। तो धनवंतरी से तीन प्रश्न बन गए, धनवंतरी योजना असम है आप लोगों की, धनवंतरी जो रथ है वो अहमदाबाद है, और धनवंतरी जो पुरस्कार है वो मेडिकल साइंस में दिया जाता है। असम की कैपिटल आप लोगों की दिसपुर है, ठीक है।
और यहाँ पर हम बात करेंगे तो सर्वानंदा सोनोवाल यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं और जो जगदीश मुखी हैं वो यहाँ के गवर्नर हैं। थोड़े से इसके स्टैटिक पार्ट की तरफ अगर हम मूव करते हैं तो स्टैटिक पार्ट में सबसे पहला जो नाम आता है वो आता है गुवाहाटी का। ठीक है, किसका नाम आता है? गुवाहाटी का। अब गुवाहाटी में आप लोगों को सबसे पहले समझना है कि ये गेटवे टू नॉर्थ ईस्ट है। मैं कंप्यूटर की क्लास पढ़ा रहा था तो मैंने गेटवे बताया था आप लोगों को कि गेटवे क्या होता है। तो गेटवे टू नॉर्थ ईस्ट है, मतलब जो नॉर्थ ईस्ट में जाने का रास्ता है वो कहां से? गुवाहाटी है। तो आपको पूछा जाता है गेटवे टू नॉर्थ ईस्ट कौन सा हमारा शहर है, तो गुवाहाटी है। और ये असम का सबसे बड़ा शहर भी है, दिसपुर उतना बड़ा नहीं है जितना गुवाहाटी है। यहां पर आप लोगों का गोपीनाथ बोरदोलोई एयरपोर्ट है जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। यहां पर आपका मां कामाख्या टेंपल है जो कि ऑल्सो काफी इंपॉर्टेंट, ठीक है, तो मां कामाख्या टेंपल भी पूछ लिया जाता है। और जो थर्ड खेलो इंडिया की मेजबानी की थी आप लोगों की, वो गुवाहाटी ने की थी। और यहाँ पे इंदिरा गांधी एथलीट स्टेडियम है, तो कौन सा स्टेडियम है? इंदिरा गांधी एथलीट स्टेडियम है। तो यहां से भी क्वेश्चन बन जाएगा क्योंकि चौथा जो आप लोगों का खेलो इंडिया का है वो कहां पर होगा? वो आप लोगों का हरियाणा पंचकुला के अंदर होगा। ये चीज आपको यहाँ पे याद रखनी है। काफी सारी चीजें यहाँ से इंपॉर्टेंट बन जाती हैं। और असम के बारे में तो बहुत सारी चीजें हैं जिनको हम अक्सर पढ़ा करते हैं। यहाँ पर एक वन जो जिसके दो से ज्यादा बच्चे होंगे उसको गवर्नमेंट जॉब भी नहीं मिलेगी 2021 के बाद से आपके असम के अंदर। तो ये सारी चीजें आप लोगों की, ठीक है। चलेगा, कंप्यूटर की क्लास मेरी मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे होती है, तीन दिन होती है। कब? शाम को साढ़े चार बजे। कौन से चैनल पर? एसएससी अड्डा पर, यहीं पर। चलेगा, आगे चलते हैं फटाफट से। माजुली जो विश्व का सबसे बड़ा आइलैंड है वो भी असम के अंदर है, ब्रह्मपुत्र रिवर, और सबसे छोटा उमानंदा वो भी यहीं पर है। ब्रह्मपुत्र रिवर को आशीर्वाद के तौर पे देखा जाता है असम के, लेकिन कई बार क्या कहते हैं वही खतरनाक हो जाती है, जैसे अभी थोड़े दिन पहले हो गई थी। ओके, आगे चलेंगे फटाफट, सारी चीजें क्लियर हैं, बहुत बढ़िया, शानदार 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 है, ठीक है। लाइक कम है तो थोड़ा सा शानदार इसलिए कम है। ओके, चलेगा। दर्पण कहाँ का है? तो यहाँ पे दर्पण जो है शिवम मिश्रा वो छत्तीसगढ़ का है, बेफिक्र रहेंगे, सब चीजें बता दी जाएंगी, ठीक है। तो ये आपका है। अब है भैया कैप्टन की बात करते हैं सीधे, तो कैप्टन अमरिंदर सिंह जो है वो कहाँ के सीएम है? सभी को पता है, पंजाब के सीएम है। तो एक अमरिंदर सिंह हमारे सामने जैसे ही नाम आएगा तो तुरंत पंजाब पहुंचेंगे, चाहे सिंगर के तौर पे पहुंचे चाहे सीएम के तौर पे पहुंचे, ठीक है। लेकिन जब कैप्टन अमरिंदर लगा देंगे तो सीएम है। पंजाब स्मार्ट कनेक्ट स्कीम, तो पंजाब स्मार्ट कनेक्ट स्कीम के अंदर क्या है? अब ये तो आपको पता लग गया भाई ये स्कीम जो है पंजाब की है। तो इसमें क्या है, जो आप लोगों के कक्षा बारह ट्वेल्थ के जो स्टूडेंट है और कितने 1.74 लाख।
एक लाख चौहत्तर हजार स्टूडेंट्स को स्मार्टफोन दिए जाएंगे नवंबर 2020 तक। सीएम अमरिंदर सिंह ने नवंबर 2020 तक 1.74 लाख से अधिक बारहवीं कक्षा के छात्रों को स्मार्टफोन प्रदान करने के उद्देश्य से पंजाब स्मार्ट कनेक्ट योजना की शुरुआत की है। अब यहाँ पे ध्यान से समझेंगे, कुछ बच्चे मतलब उन्होंने देखा लॉकडाउन में बड़े परेशान थे, फोन नहीं मिल रहा था, ठीक है, तो गेम नहीं खेल पा रहे थे, तो उन्होंने सोचा क्यों ना फोन दिए जाए अब इनको, लेकिन अब लॉकडाउन खुल जाएगा और सारी चीजें खुल जाएंगी तो पढ़ना पड़ेगा। तो अब मतलब किसके लिए, पढ़ने के लिए दिए जा रहे हैं उनको, टेक्नोलॉजी को यूज करने के लिए दिए जा रहे हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों को कौन दे रहा है, पंजाब दे रहा है। कितने, 1.74 लाख फोन आप लोगों के दिए जा रहे हैं, याद रखेंगे, ठीक है। यहां पर अगर पंजाब की बात करेंगे तो आप लोगों का जो आ, हरिका वेटलैंड है, तो हरिका वेटलैंड भी आप लोगों का क्या है दोस्तों, पंजाब के अंदर है, याद रखेंगे। सबसे पहले कभी राष्ट्रपति शासन कहीं लगा था, प्रेसिडेंट रूल कहीं लगा था, तो वो आप लोगों का पंजाब के अंदर 20 जून 1951 को लगा था। क्लियर हो गई है मेरी बात, सारी चीजें। और कैपिटल बता देंगे, कपूरथला में रेलवे की कौन सी फैक्ट्री है वो भी मुझे बता देंगे। आगे चल पड़ते हैं फटाफट से। यहाँ का एक शहर है अमृतसर, तो अमृतसर को गुरु रामदास जी ने बसाया था, याद रखेंगे। ओके, सारी चीजें क्लियर हैं, बहुत सारी चीजें हैं, ठीक है। तो कैसे हैं आप लोग? बिल्कुल बासु जी कैसे हैं आप लोग, ठीक है। आगे बढ़ेंगे तो अगला क्वेश्चन आ जाएगा भाई, और लास्ट न्यूज है आज की हमारी। उसके बाद इतने अच्छे क्वेश्चन है, मतलब कि स्टैटिक जीके कहां से निकल करके आएगी करंट अफेयर से, वो मैं आज के क्वेश्चन में आप लोगों को बताने वाला हूं। कैसा, आप देखोगे ये क्वेश्चन क्या करंट का ही था, तो आपको लगेगा नहीं यार ये तो क्वेश्चन पुराना है, लेकिन ये क्वेश्चन करंट का ही था। ऐसे ऐसे क्वेश्चन आप लोगों के लिए मैं लेकर के आऊं, ध्यान से समझिएगा। चेयरमैन कौन है रेलवे के, तो सभी को पता है भैया, रेलवे के चेयरमैन तो पता ही होंगे, अपने एनटीपीसी का वेट जो कर रहे हो, तो वो है आप लोगों के वीके यादव साहब। कौन है? वीके यादव साहब। उन्होंने ई मॉड्यूल जारी किया है, और ई मॉड्यूल कितने आप लोगों के, 21 मॉड्यूल हैं वैसे ये एचआरएमएस के लिए। तो बेसिकली एचआरएमएस क्या है, तो दोस्तों ये एचआरएमएस आप लोगों की एक ऐप भी है, और जो इनका ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट सिस्टम है, तो उसके लिए यहां पर 21 ई पास मॉड्यूल जारी किए हैं, ताकि इनका जो एडमिनिस्ट्रेशन है रेलवे का उसको और बेहतरीन किया जा सके और अच्छा किया जा सके। तो क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि e pass module of HRMS किसने लॉन्च किए हैं, आप लोगों के जो हमारा क्या कहते हैं chairman of railway VK Yadav ने किए हैं। भारत में रेलवे के 18 जोन हैं, याद रखेंगे, और उन 18 जोन को जितने भी मतलब सबको एक मोबाइल ऐप से जोड़ा गया था, जो उनके HR department human resource department की ऐप थी, ठीक है। यूनियन स्टेट रेलवे मिनिस्टर का नाम बता दीजिएगा, केंद्रीय राज्य रेल मंत्री कौन है, ये क्वेश्चन आज आप लोगों का होमवर्क है। तो आप लोगों को पता लग गया, 2 से 3 होमवर्क आप लोगों को मिले थे, ठीक है। आपको एक जीआई टैग का मिला था, एक इंडिपेंडेंस डे का मिला था, और एक अभी रेलवे का होमवर्क। बीच बीच में आपको जो होमवर्क मिल रहे हैं उनको ध्यान से देखते रहेंगे, ठीक है। जल्दी से, बहुत बढ़िया, शानदार, ठीक है।
आगे चलेंगे फटाफट से, अगला क्वेश्चन अब आप लोगों का आएगा, लेकिन उससे पहले एक बार फटाफट से क्या कर देंगे, शेयर कर देंगे, लाइक कर देंगे, ताकि कम से कम जो आज जाग गए हैं स्टूडेंट वापस हमारे आ गए हैं जन्माष्टमी से, ठीक है, तो उसको ध्यान रखेंगे। ओके, बहुत बढ़िया, क्या बात है दीपक सिंह जी सही बता रहे हो आप लोग, यहाँ पे 18 जोन है, बहुत बढ़िया। VK Yadav, VK Yadav, VK Yadav, ठीक है। लेकिन दोस्त हमने यहाँ पे रेलवे मिनिस्टर का नाम पूछा है, union state railway minister. Happy ji धोखा खा गए आप, हैप्पी जी धोखा खा गए, ये सभी लोग जो धोखा खा गए। शिवम कुशवाहा जी अगर अभी मेरे बस चलता ना तो मैं अभी ऐसे आता अंदर को और आपका ऐसे कान पकड़ के वापस ले आता बाहर को। भाई नरेंद्र सिंह तोमर जो है वो एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं, आंसर करिएगा। पीयूष गोयल केंद्रीय जो मंत्री हैं वो रेलवे मिनिस्टर हैं। मैंने पूछा यूनियन स्टेट रेल मिनिस्टर कौन है, उनका नाम मैंने पूछा तो वो पीयूष गोयल नहीं है। मैं बता दूं आप लोगों को, आपको लग रहा था मैं पीयूष गोयल पूछूंगा सुबह सुबह, मतलब एक इंसान सुबह सुबह साढ़े पांच बजे आकर के आप लोगों के सामने और छह बजे आकर के आप लोगों के सामने बैठ करके केवल पीयूष गोयल का नाम पूछने चाहेगा, बिल्कुल भी नहीं। ओके चलिएगा आगे चलते, पीयूष गोयल नहीं है, ठीक है, अश्वनी चौबे भी कतई नहीं है, मतलब अब तो आया है ना नंबर, अब फंसे हो आप लोग। आगे चलते हैं फटाफट से, तो यहां पर देखिएगा क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं, लाइक आप लोगों ने कर ही दिया होगा तो कर देंगे। देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन 10 अगस्त से स्वतंत्रता दिवस को चिन्हित करने के लिए स्वच्छता सप्ताह के रूप में मना रहा है? तो जो आप लोगों का क्लीनलीनेस वीक है इसको कौन मना रहा है? केवीआईसी, इंडियन रेलवे, डीआरडीओ या मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे। तो यहां पर जो आंसर बन जाएगा आप लोगों का इंडियन रेलवे आप लोगों का बन जाएगा, ठीक है। तो इंडियन रेलवे आप लोगों का यहां पे आंसर बन जाएगा। और इंडियन रेलवे की जब हम बात कर रहे थे तो आंसर क्या है? इंडियन रेलवे। इंडियन रेलवे में अगर हम बात करेंगे तो आप लोगों के 18 जोन हैं, ये भी आप लोगों को क्या रखना है, याद रखना है। और 2030 तक टारगेट है किसका? ग्रीन रेलवे का। तो ग्रीन रेलवे का मतलब अर्थात सारी की सारी जो लाइन है वो आप लोगों की क्या हो जाएंगी, एक तरीके से उनका सबका विद्युतीकरण हो जाएगा। और इस बार का जो हमारा टारगेट था लगभग 27,000 किलोमीटर ट्रैक को हमने विद्युतीकरण उसका कर भी लिया है। तो यहां पर इंडियन रेलवे आप लोगों का बन जाएगा। केवीआईसी के विनय कुमार सक्सेना है आप लोगों के चेयरपर्सन है। डीआरडीओ आप लोगों का डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। क्वेश्चन बनेगा सबसे पहली ट्रेन कब से कहां तक चली थी, ये आप मुझे बताएंगे। अभी जो हाल फिलहाल में अच्छी ट्रेनें चली हैं उनका नाम मैं आपको बता देता हूं, तो देखिएगा। एक है आप लोगों की काशी विश्वनाथ एक्सप्रेस, काशी विश्वनाथ एक्सप्रेस जो चार ज्योतिर्लिंग को जोड़ करके चलती है, जिसका इनॉग्रेशन नरेंद्र मोदी जी ने किया था। दूसरी चीज आप लोगों की तेजस ट्रेन, तो जो तेजस पहली वाली चली थी वो आप लोगों की लखनऊ से दिल्ली या दिल्ली से लखनऊ आप लोगों की, तो लेकिन वो लखनऊ से दिल्ली चली थी तो उसका योगी आदित्यनाथ जी ने किया था। और तीसरी जो इंपॉर्टेंट ट्रेन है आपकी वंदे भारत, वंदे भारत, जिसका नाम ट्रेन 18 से बदल करके वंदे भारत रखा गया था, उसको अमित शाह जी ने इनोग्रेट किया था, जो जम्मू से आप लोगों की कटरा, सॉरी दिल्ली से जो आप लोगों की कटरा जा रही थी, आठ घंटे में दिल्ली से कटरा वो पहुंचा रही थी। और जो चौथी ट्रेन आप लोगों की अभी हमने शुरू की है वो किसान रेल है। तो आप लोगों की महाराष्ट्र से कहां जा रही है, मतलब देवलीपुर से दानापुर जा रही है, तो महाराष्ट्र से कौन से स्टेट में जा रही है ये मुझे बता देंगे। और ये चार ट्रेनें एग्जाम का पार्ट बनेंगी, ध्यान रखिएगा। मुंबई टू थाने 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को आप लोगों की पहली ट्रेन चलाई गई थी, याद रखेंगे। आगे बात करेंगे तो अगला क्वेश्चन आ जाएगा आप लोगों का नेक्स्ट, काफी अच्छा क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कृषि उच्च शिक्षा परियोजना। कल एक क्वेश्चन पढ़ाया था मैंने आप लोगों को कि जितनी भी हमारी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है तो उनके लिए एक कार्यक्रम को शुरू किया गया है कृषि मेघ को। तो कृषि मेघ कल पढ़ाया था, बिल्कुल पढ़ाया था, तो उसी से क्वेश्चन बनाया आपका, राष्ट्रीय कृषि उच्च शिक्षा योजना जो भारत सरकार और किस बैंक द्वारा वित्त पोषित की गई है। तो अभी अभी आप लोगों को मैंने बताया था कि जो कृषि मेघ है आप लोगों का, क्या है दोस्तों, कृषि मेघ है, तो उसको शुरू किया है किसने, नरेंद्र सिंह तोमर ने। किसके लिए, जो हमारी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज हैं उनको एक तरीके से रिवाइव करने के लिए, उनमें अच्छी अच्छी चीजें और उनमें आ, मतलब जो इनोवेटिव चीजें करने के लिए, जैसे हमारी आ, पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी लुधियाना है या फिर हमारी हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है, तो इसी तरह से जो एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है उनको रिवाइव करने के लिए भारत सरकार और कौन सा बैंक आप लोगों का, तो यहां पर भारत सरकार और आपका जो बैंक आ जाएगा डेट is world bank. तो यहां पर आंसर क्या बनेगा, वर्ल्ड बैंक। तो फंडिंग कौन कर रहा है, वर्ल्ड बैंक कर रहा है। बिल्कुल सही आप लोग बता रहे थे पिछले का आंसर, ठीक है। तो यहां पर अब हेमेंद्र जी ने आखिरकार थोड़ा थोड़ा बता रहे हैं कि भाई हमारे यूनियन स्टेट रेलवे मिनिस्टर कौन है। तो यहां पर चलिएगा, अब यहां पे सबसे पहले बात करेंगे एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट बैंक। इसका हेडक्वार्टर कहां पर है सर, इसका हेडक्वार्टर बीजिंग के अंदर है। पूछा जाएगा तो आप लोग आराम से बता सकते हैं। न्यू डेवलपमेंट बैंक के बारे में क्या-क्या पूछा जा सकता है, तो इसमें सर पांच ही हमारा ब्रिक्स बैंक है। और इसके जो मार्कोस ट्रोयो जो हैं, जो कि आप लोगों के कहां के, ब्राजील के हैं, वो प्रेसिडेंट है। और जो वाइस प्रेसिडेंट है वो है अनिल किशोरा, जो कि एक भारतीय हैं। और इसका हेडक्वार्टर आप लोगों का कहां पर है, संघई के अंदर है, याद रखेंगे। एशियन डेवलपमेंट बैंक जो कि आप लोगों का 68 मेंबर कंट्री है, मसत गुरु अस्कावा इसके चेयरपर्सन है और वाइस प्रेसिडेंट जो इसके बने हैं उनका नाम क्या है दोस्तों, अशोक लवासा है। मनीला इसका हेडक्वार्टर है फिलीपींस, जहां पे सेंट्रल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट है। और वर्ल्ड बैंक आप लोगों का आ जाएगा डेविड मालपास आ जाएगा। वॉशिंगटन इसका हेडक्वार्टर है जो कि पोटोमैक नदी के किनारे पर है। यह काफी इंफॉर्मेटिव न्यूज थी जो मैंने आप लोगों को मतलब आ, बता दिया यहां पर। आगे चलेंगे फटाफट से, आगे क्वेश्चन है भी। तो कृषि मेघ को किसने लॉन्च किया था, नरेंद्र सिंह तोमर ने, जो कि हमारे एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं। कल कृषि मेघ पढ़ाया था, उसी से रिलेट कर रहा था।
किस राज्य सरकार ने एक नई योजना मुख्यमंत्री किसान सहाय योजना शुरू की है? तो मुख्यमंत्री किसान सहाय योजना जो है वो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की जगह पर है और फसल बीमा योजना की जगह पर जो मुख्यमंत्री किसान सहाय योजना चलाई है वो चलाई है दोस्त गुजरात ने। ये एक रिवीजन के तौर पर था, कल मैंने आप लोगों को इस क्वेश्चन को पढ़ाया था। फटाफट से आगे देख लेते हैं अगला क्वेश्चन जो कि काफी इंपॉर्टेंट बनेगा आप लोगों के लिए। अलेक्जेंडर जो आप लोगों के क्या नाम है, गिग्रीरिविच लुकांसो, ठीक है, तो मैंने आपको क्या पढ़ाया था, अलेक्जेंडर लुकाशेंको ने किस देश का लगातार छठा राष्ट्रपति चुनाव जीता है? तो जो सिक्स्थ टाइम आपका क्या कहते हैं प्रेसिडेंशियल इलेक्शन जीता है किसने? अलेक्जेंडर लुकाशेंको ने। ये कहां के बने हैं? तो बेलारूस है, गैबोन है, पेरू है या फिर गुआना है। तो मैं आप लोगों को दो तीन चीजें बता देता हूं, देखो ध्यान से समझिएगा। इनका नाम है अलेक्जेंडर लुकाशेंको। तो अलेक्जेंडर लुकाशेंको ने कितनी बार जीता है? आप लोगों का छठी बार जीता है लगातार। सर इतना चुनाव कौन जीतेगा? तो इतना चुनाव तो दोस्तों वही जीतेगा जो बिल्कुल ठाली होगा, बेला होगा। मतलब एक काम को जैसे होता है ना भाई, एक काम को करे जा रहा करे जा रहा, मतलब बेला है बिल्कुल। तो ये हो गया आपका बेला बेला बेला, ठीक है। तो बेला है मतलब बिल्कुल खाली है, ठीक है। जैसे कहते हैं ना आपका एक वर्ड आता है बेला, मतलब बिल्कुल ठाली है। तो जो अलेक्जेंडर लुकाशेंको है उन्होंने छठी बार जीता है, इसका मतलब क्या है, वो कतई बेले हैं। और आप लोगों का जो आंसर बन जाएगा बेलारूस, बेलारूस, बेलारूस। याद हो गया भाई, सी मत लगाइएगा, पेरू नहीं है, पेरू में दूसरे हैं, वॉल्टर वॉल्टर आ जाएंगे पेरू में। ओके, अब इनको एक बार देख लेते हैं क्या है इनका नजरिया। तो यहां पर मैं सबसे पहले आप लोगों को बता दूं, देखिएगा जैसा कि मैंने बताया था, एक दूसरी साइड छोड़ दीजिएगा, अभी हम उस साइड नहीं देख रहे हैं, ठीक है। हम किस साइड देख रहे हैं? हम केवल इस साइड देख रहे हैं और यहां पे हम चलाएंगे लाल पेन, ठीक है। तो यहां पे जो मार्क फिलिप्स हैं वो आपके प्राइम मिनिस्टर बने हैं गुआना के, याद रहेगा, याद रहेगा। मोहम्मद इरफान अली प्रेसिडेंट बने हैं गुआना के, याद है हमें सर। हमद वाको योको सर ये इवोरी कोस्टा के प्रधानमंत्री बने हैं, बिल्कुल पता है। हिचमे मिचिची तुनिशिया के प्रधानमंत्री हैं। ओसुका रापोंडा पहली महिला प्रधानमंत्री हैं गैबोन की, बिल्कुल। अलेक्जेंडर लुकाशेंको सर ये तो अपने बेला छह बार, ठीक है। तो आप लोगों का क्या आ जाएगा? तो ये आ जाएगा बेला रूस, अल बेला। कैसे याद रखोगे? आपको एक वर्ड याद रखवा दूं मैं, अल बेला। तो याद रखेंगे अल बेला, अल बेला मतलब अलेक्जेंडर लुकाशेंको और बेला मतलब बेलारूस, तो अल बेला हो गया ये। और ये रोजर मार्टोस रुइज हैं, रोजर मार्टोस रुइज ये आपके पेरू के हैं, याद हो गए होंगे आप लोगों को अब तो। और ये मोहम्मद उलद बिलाल है, मोहम्मद उलद बिलाल है तो आप लोगों के किसके हैं? मॉरिटानिया के हैं। तो आप लोगों को याद रखिएगा, जब हम आ, क्या करते हैं, इनको डेली के डेली हम इनको रिवाइज करते हैं तो ये खुद ब खुद याद हो गए। कोई मेहनत आपको करनी पड़ी हो इसमें तो मुझे बता सकते हैं आप लोग, शायद नहीं करनी पड़ी होगी, याद हो गए होंगे। अब आप लोगों के माइंड में होगा, कुछ स्टूडेंट अभी कमेंट कर देंगे सर अगर इनकी कैपिटल करेंसी भी बता देते ना तो मज़ा ही आ जाता। तो मैं भी कहता हूँ एक बार लाइक कर दो और इनकी कैपिटल करेंसी आपके सामने प्रकट हो जाएंगी, मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। याद हो गया ना? बिल्कुल, मैं कह रहा हूँ कि टाइम ही लगेगा लेकिन याद होगा आपको। घर पे कुछ मत करिएगा, मैं सब करा दूंगा, और जब वीकली हुआ करेगा तो उसमें तो पूरे ही करा दूंगा, ठीक है, चलेगा। ये है आप लोगों का, तो आगे बढ़ जाएंगे। अब हम आते हैं गुआना। तो गुआना, तो अगर आपसे कोई पूछेगा गयाना, तो गयाना कहाँ भाई? टाउन में, जॉर्ज टाउन में गयाना, डॉलर, वो कहता है डॉलर ना थे मेरे पास, ठीक है। तो गुआना जॉर्ज टाउन डॉलर हो गया, ठीक है। उसके बाद इवोरी कोस्टा, तो इवोरी कोस्टा जैसा कंट्री का नाम वैसे ही कैपिटल का नाम, यामो उसु करो, ठीक है। जैसे आपको बोलेंगे इवोरी कोस्टा, वो कहेगा यामो उसु करो, ठीक है। तो बड़ा फ्रेंकली होकर के ये वर्ड आप लोग आराम से बोल सकते हो क्योंकि गाली नहीं है। तो फ्रैंक यहाँ की क्या है? करेंसी है, ओके। उसके बाद अगर मैं बात करूंगा तो यहाँ पे तुनीशिया, तो जिसमें कहा थे हिच में मिचीची, ठीक है। अगर मैं बात करूंगा तो देखो यहाँ पे भी अब हमारे सामने नहीं है, हमारे सामने राष्ट्रपति प्रेसिडेंट नहीं है, हम इनको रिवाइज कर सकते हैं, वाओ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा गुआना, तो गुआना के जो प्रधानमंत्री थे मार्क फिलिप्स थे, याद रखेंगे। यहाँ के मुझे जल्दी से बता देंगे आप लोग कि क्या नाम था अली साहब का जो प्रेसिडेंट थे, आपके सामने नहीं है, अब करना पड़ेगा। हमद बाकोयोव, ये हमारे इवोरी कोस्टा के थे। हिचमे मिचीची हमारे किसके थे? तुनीशिया के थे। गैबोन की ओसांका रूपांडा थी, ठीक है, और इसकी जो लिबर बिले और फ्रैंक है इसकी, ठीक है। उसके बाद है बेलारूस, मतलब अलबेला अलेक्जेंडर, ठीक है, आप लोगों के लुकाशेंको है, ठीक है, और यहाँ पे मिन्सेक है, रबल है। पेरू जल्दी बताएंगे, लीमा सोल है, और मॉरिटानिया जल्दी आप लोग मुझे बता देंगे, नोकाकुट मॉरिटानिया के आप लोगों के वो हैं, फटाफट से। और एक बार जल्दी से गुआना के राष्ट्रपति का नाम भी बता दीजिएगा फटाफट से। मार्क फिलिप्स, इरफान अली, इरफान तो नहीं यार, इरफान का मतलब नाम ऐसे खराब मत करिएगा, मतलब पूरा नाम आपको पढ़ना है, ठीक है। तो हमें क्या है कि अब आप उसके बाद करोगे, पता है आप मतलब कैसी एक खबर आ जानी चाहिए आज, मतलब इस तरह के मन, पहले मुझे Current Affairs नहीं आती थी, अब मुझे Current Affairs आती के साथ साथ Current Affairs इतनी आती है कि मैं खुद भी Current Affairs बना देता हूं, ठीक है। तो ये इस तरह की मतलब एक वीडियो आप लोग पोस्ट करना, ठीक है। देखिएगा पहले मैं Current Affairs बिल्कुल नहीं जानता था, क्या होती थी Current Affairs में डर जाता था, ठीक है। तो टेंशन नहीं, डरना नहीं है, ठीक है। तो कोई बात नहीं सोनी साहू जी, चक्कर भी आने जरूरी है, ठीक है। चलो अच्छी बात है ना कि चक्कर भाई कैपिटल से भी आते हैं, ओके। अगर बात करते हैं हम अगले क्वेश्चन की, तो किस राज्य ने नई योजना, तो ये तो हमारी जो है आ, हिंदी इंग्लिश गड़बड़ हो गई, अगला क्वेश्चन में आ जाएगा ये वापस आपका।
केंद्र सरकार द्वारा तैयार वैक्सीन प्रशासन पर राष्ट्रीय विशेष समूह। अब आपके आज के जो कुछ ट्रिकी क्वेश्चन है वो क्वेश्चन नंबर छह से शुरू हो रहे हैं, तो क्वेश्चन नंबर छह से आप लोग देख लीजिएगा सारी चीजों को, ठीक है। तो यहां पर देखिएगा एक नेशनल एक्सपर्ट ग्रुप या नेशनल एक्सपर्ट कमेटी बनाई गई है वैक्सीन एडमिनिस्ट्रेशन को लेकर के। मतलब जब वैक्सीन बनाई जा रही है तो उसमें क्या-क्या चीजें आप लोगों की, किस टेक्नोलॉजी का और कितनी मतलब क्या चीजें जरूरत होंगी, किस तरह से उनको इंप्लीमेंटेशन करना है। तो national expert group on vaccine administration पर आप लोगों का बनाया गया है, किसके द्वारा? सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। तो इसके कौन हेड बनाए गए हैं, मतलब एक कमेटी बनाई गई है आप लोगों की वैक्सीन एडमिनिस्ट्रेशन को लेकर के, ठीक है। तो ये आप लोगों के अमिताभ कांत, राजीव कुमार, अजय त्यागी या फिर वीके पॉल। तो यहां पर आंसर जो बन जाएगा वीके पॉल बन जाएगा। अमिताभ कांत जो है वो कौन है? तो अमिताभ कांत वाइस चेयरमैन है नीति आयोग के, सॉरी सीईओ है, वाइस चेयरमैन तो नीचे बैठे, बुरा मान जाएंगे, तो वाइस चेयरमैन ये हैं और ये आपके सीईओ हैं, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। अजय त्यागी हमारे सेबी के चेयरमैन है, अट्ठारह महीनों की अभी एक्सटेंशन मिली है। वीके पॉल इस कमेटी के क्या बने हैं? हेड बने हैं, याद रखेंगे। कोई डाउट है इसमें तो आप लोग मुझे बताएंगे। अब जो नए क्वेश्चन फॉर्म हुए हैं उन्हीं क्वेश्चन से उसको, तो शुरू के पांच क्वेश्चन रिवीजन के तौर पे हमेशा ही रहते हैं। अगला क्वेश्चन आ जाएगा, किस कंपनी ने आपके व्यापक नीतियों को पुनर्जीवित करने के लिए विशेष पुनरुद्धार अभियान का अनावरण किया है? मतलब which company unveiled special revival campaign to revive lapsed policies. मतलब देखो ध्यान से समझिएगा, जब आप लोग क्या करते हैं, आप लोगों ने जैसे इंश्योरेंस कराया, और आंसर तो इसका पहले मैं बता दूं एलआईसी बनेगा। तो आपने ना एलआईसी का कोई इंश्योरेंस कराया लेकिन उसकी पॉलिसी लैप्स हो गई आपसे, मतलब उसकी आप टाइम पे भर नहीं पाए और वो क्या हो गया, छूट गई। अब जब वो छूट गई तो उन्होंने उसके लिए कैंपेन चलाया है, एक अलग से योजना लेकर के आए हैं स्पेशल रिवाइवल कैंपेन की। तो ये कौन लेकर के आया है? आपका एलआईसी। तो जो लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन है ये स्पेशल रिवाइवल कैंपेन को लेकर के आया है जो लैप्स्ड पॉलिसीज के लिए है, ये भी आपको याद रखना है। तो सबसे पहली बात, लाइफ इंश्योरेंस किसके लिए? आपका स्पेशल रिवाइवल कैंपेन, और किसके लिए? जो आपकी लैप्स्ड पॉलिसी है उसके लिए लेकर के आया है। सर एलआईसी का ईयर क्या है? 1956 है। यहां के चेयरमैन का नाम है एम आर कुमार है। थोड़े दिन पहले आईडीबीआई भी क्या हो गया, वो आप लोगों का एलआईसी के अंदर आ गया और हेडक्वार्टर जो है वो आप लोगों का मुंबई है, याद रखेंगे। पंजाब नेशनल बैंक में जो दो बैंक मर्ज किए गए, ओबीसी और यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया, इन दो को मर्ज किया गया। यूनाइटेड इंश्योरेंस कंपनी भी आप लोगों की, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने अपनी ब्रांच को थोड़े दिन पहले ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया में ओपन किया था, याद रखेंगे। योनो मोबाइल ऐप किसकी है? इन्हीं की योनो मोबाइल ऐप है, ओके। और लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन ने यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के साथ में मिलकर के समझौता किया था ताकि वो अपनी पॉलिसी को वहां से सेल आउट कर सके। ये आपकी सारी चीजें यहां पे बन जाएंगी। आगे बन जाएंगे फटाफट से, जो हमारा इंश्योरेंस का रेगुलेटर होता है वो है इरडा।
इरडा मतलब इंश्योरेंस रेगुलेटरी डेवलपमेंट अथॉरिटी, ये इंश्योरेंस का रेगुलेटर होता है और इसका हेडक्वार्टर है आप लोगों का हैदराबाद के अंदर। अगला क्वेश्चन है, मुकेश अंबानी दुनिया के कौन से नंबर के रिचेस्ट पर्सन बन गए ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स के द्वारा? तो दुनिया के जो रिचेस्ट पर्सन है उसमें चौथे नंबर पर आते हैं कौन? मुकेश अंबानी। और यहां पर हम बात करेंगे तो पहले नंबर पर अमेजन के फाउंडर हैं जेफ बेजोस, जिनकी 187 बिलियन की नेटवर्थ है। माइक्रोसॉफ्ट के को फाउंडर 121 के साथ सेकंड नंबर पर है और फेसबुक के जो को फाउंडर है मार्क जुकरबर्ग, वो 102 बिलियन के साथ में तीसरे नंबर पर है और चौथे नंबर पर मुकेश अंबानी है। याद रखेंगे इस चीज को, काफी इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए बन जाएगा। उसके बाद बन जाएगा, अब आपको समझिएगा ध्यान से कि माउंट जो सिनबंग है, ठीक है, हिंदी इंग्लिश सेम हो गई, volcano which is in news recently is located in which state. तो यहां पर आप लोगों को ध्यान से समझना है कि जो माउंट सिनाबंग वोल्केनो है, वोल्केनो का मतलब होता है दोस्त ज्वालामुखी, ठीक है, ये अभी अभी न्यूज में था आप लोगों का, ठीक है। तो ये क्यों था, अब आप लोगों से ये पूछने लगे, अगर मैं इसको केवल इतना ही पूछ लेता कोई आपसे कि माउंट सिनाबंग क्या है, तो वोल्केनो है। अब आप बोलेंगे सर ये क्वेश्चन मतलब कहां से आ गया, तो थोड़े दिन पहले आपको पता होगा जैसे कि लेबनान में धमाके हुए थे, ठीक है, सेम इंडोनेशिया में आपका जो वोल्केनो है वो क्या हो गया, इरप्ट आप लोगों का हो चुका है, ठीक है। तो उसके चलते क्या है, ये न्यूज में आ गया। तो यहां पर जो आंसर बनेगा वो क्या बनेगा, इंडोनेशिया, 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 ठीक है। तो यहां पर आपका जो आंसर बन जाएगा इंडोनेशिया। अब सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं तो यहां पर जो कैपिटल बनती है वो बनती है जकार्ता, और जोको विडोडो यहां पर बनते हैं आप लोगों के क्या प्रेसिडेंट, और ये दूसरी बार और आखिरी बार बने हैं, इसके बाद नहीं बन पाएंगे। लेबनान की जो हो जाएगी बेरूत हो जाएगी, याद रखेंगे, और चिली की होगी सेंटियागो, ठीक है, और जापान की क्या होगी, टोक्यो होगी, जहां पे 2021 ओलंपिक भी आप लोगों का होने वाला है। 2018 में जो हमारे एशियन गेम्स हुए थे वो जकार्ता और पालमबेग दो सिटी थी इंडोनेशिया की, वहां पर आप लोगों के हुए थे 18वें नंबर के एशियन गेम्स। 19वें नंबर के जो एशियन गेम्स आप लोगों के होंगे वो कहां पर होंगे, तो 19 नंबर के जो एशियन गेम्स आप लोगों के होंगे वो हमारे हैंगजाओ चाइना के अंदर होंगे। ओके, तो सारी चीजें क्लियर हो गई आपसे आप लोगों को, चलेगा। इंडोनेशिया के साथ में भारत की कौन सी एक्सरसाइज है उनका नाम एक बार बता देंगे। अगला क्वेश्चन आ जाएगा, किस राष्ट्र ने कोविड 19 वैक्सीन स्पुतनिक वी के उत्पादन और विपणन के लिए रूस के साथ में एक रणनीतिक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो यहां पर जो स्पुतनिक बना दिया है, तो स्पुतनिक बेसिकली क्या है, वैक्सीन है कोविड 19 के लिए, तो उसके प्रोडक्शन को और मार्केटिंग को लेकर के कौन से देश ने उसके साथ में क्या किया है, समझौता साइन किया है रसिया के साथ में। तो सिंगापुर है, थाईलैंड है, ब्राजील है, या फिर आप लोगों का इंडिया है। तो यहां पर आप लोग मुझे बता सकते हैं। तो यहां पर दो तीन चीजें आप लोगों को देखो ध्यान से समझनी है कि किस राष्ट्र ने कोविड 19 वैक्सीन स्पुतनिक 5 के उत्पादन और विपणन के लिए रूस के साथ में एक रणनीतिक समझौते पर साइन किया है। बेसिकली ध्यान किस पे दिया जाएगा? प्रोडक्शन पर और मार्केटिंग पर। तो मैं आप लोगों को लिखने का तरीका यहां पे बता देता हूं। ये स्पुतनिक है, इसके किस चीजों पर? प्रोडक्शन पर और मार्केटिंग पर। किसके साथ? रसिया के साथ समझौता करने वाला। अब मुझे पता था आंसर यही करोगे, मैं इसीलिए थोड़ा सा लेट कर रहा था, डिले कर रहा था इसका आंसर बताने में, क्योंकि मुझे पता था यहां पर आप लोग करेंगे इंडिया इंडिया इंडिया। दोस्त यहां पे जो आंसर बनेगा वो बनेगा ब्राजील। भारत अपनी बना रहा है, ठीक है, अभी भारत नहीं करेगा, भारत की खुद सक्सेसफुल होने वाली है। तो आंसर जो बनेगा ब्राजील बनेगा। और इस बार ब्राजील के जो जैर बोल्सनारो थे वो हमारे कहाँ थे, आ, क्या कहते हैं, हमारे चीफ गेस्ट भी थे 26 जनवरी पर। इसको भी आप लोगों ने याद रखा है, ठीक है, ओके बिल्कुल। तो यहाँ पे Nikita Bajpayee ji, I am a Complan boy, ठीक है। तो चलिएगा यहाँ पे थोड़ा सा भी ही लेते हैं, फिर एक बार लाइक भी कर देंगे आप लोग, फिर आगे बता दूंगा। कह रही ना सर कितना याद रहता है, ठीक है। दिल्ली पुलिस की प्रॉपर प्लेलिस्ट, ओके पूजा जी आज दिल्ली पुलिस की प्लेलिस्ट में काम करवा दूंगा उस पर, बिल्कुल लाइक शेयर होते रहना चाहिए, ठीक है। तो मुझे पता था इंडिया करेंगे तभी मैं रुका हुआ था, आंसर बड़ा धीरे से मैं घुमा के क्वेश्चन को ही बार बार पढ़ के बता रहा था। तो ब्राजील है, जैर बोल्सनारो है। ब्राजील में इस बार आपकी जो ब्रिक्स समिट हुई थी वो ब्राजील में, और इस बार वाली रसिया में, मतलब पिछले साल ब्राजील में हुई थी, इस बार रसिया में हुई है। और ब्राजील के ही मार्कोस ट्रोयोजो को क्या बनाया गया है? न्यू डेवलपमेंट बैंक का हेड बनाया गया है, ठीक है। सिंगापुर सिंगापुर सिटी है, थाईलैंड की जो है बाहत करेंसी है, बैंकॉक वहां की कैपिटल है, और इंडिया की कैपिटल आप लोग बताएंगे, आपका क्वेश्चन है ये, ठीक है, चलिएगा। और आपका जो ब्राजील है तो ब्राजील के बारे में आप लोगों को मतलब जो जानकारी है, जैसे कि हम जब भी अमेजन वन वगैरह के बारे में पढ़ते हैं तो हम ब्राजील का नाम याद ले लेते हैं, ठीक है, चलिएगा आगे। तो यहां पर देखिएगा अगला क्वेश्चन जो कि काफी इंपॉर्टेंट बनेगा, देपसंग मैदान। अब ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं उस टाइम पे, क्या होता है कि जब एग्जाम में देपसंग जैसे मैदान पूछे जाते हैं तो उस टाइम पे ऐसा लगता है कि जैसे हमारा संग छूट रहा हो, ठीक है। मतलब क्या होता है कि स्टूडेंट जाता है भाई आ, क्या कहते हैं, तैयारी करेंगे, तैयारी करके जॉब लगेगी, और जॉब करके भाई अच्छा अब हो जाएगी शादी, तो उससे क्या हो जाएगा फिर, तो तब उस टाइम पे जब देख संग पूछ लिया जाता है तो छूट जाता है, पता नहीं कहाँ है यार, कहाँ से क्वेश्चन आ गया। तो देपसंग मैदान जो हाल ही में खबरों में है, भारत के किस केंद्र शासित राज्य में है, जल्दी से मुझे बता देंगे। लद्दाख है, अरुणाचल प्रदेश है, उत्तराखंड है, मिजोरम है। अब इसका नाम कहां से आ गया? तो भैया चाइना अब थोड़ा सा अरुणाचल प्रदेश से हटा है तो वो लद्दाख पहुंचने वाला है, ठीक है। और लद्दाख में क्या कह रहा है, भाई अब ये कह रहा है अब ये मैदान मेरा है। तो देपसंग जो प्लेन है जिसपे अभी चाइना के साथ में डिस्प्यूट चल रहा है बराबर, ये आप लोगों का लद्दाख में है। और सबसे बड़ी जो यूटी है आप लोगों की, यूनियन टेरिटरी है, वो आप लोगों की लद्दाख है। उसके बाद जम्मू एंड कश्मीर आप लोगों का आ जाता है। सबसे बड़ी जो मोटर आ, क्या कहते हैं आप लोगों की व्हीकल रोड है सबसे ऊंची, वो भी आप लोगों की लद्दाख के अंदर है। उत्तराखंड के अंदर आप लोगों का क्या है, अगर आपसे कोई पूछने लगा सबसे ऊंचा आप लोगों का पास है, ध्यान रखेंगे। मिजोरम में अभी अभी हरसिमरत कौर बादल ने एक आप लोगों का मेगा फ़ूड पार्क को लॉन्च किया है। चपचारकुट यहाँ का फेस्टिवल है आप लोगों का, ठीक है। और अरुणाचल प्रदेश आप लोगों का इनोवेशन फेस्टिवल और भी बहुत सारी चीजें। आगे चलते हैं फटाफट से अगले क्वेश्चन पर। तो लद्दाख यहाँ पे आ जाएगा। कौन है भैया लेफ्टिनेंट गवर्नर, बता देंगे लद्दाख के जल्दी से। उसके बाद है Sharda river originate at which state UT. Sharda नदी किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश से उत्पन्न होती है? तो अभी ये नदी क्या थी, उफान पर थी आप लोगों के, मतलब काफी उफान पर थी, तो इसलिए आप लोगों का इसका जिक्र आ गया। तो आपकी जो शारदा नदी है सिंपल सी बात बन जाएगी, उत्तराखंड बन जाएगा। तो आंसर क्या बनेगा, उत्तराखंड, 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 ठीक है। तो ये आप लोगों का जो है big small big small, two district Leh and Kargil, बहुत बढ़िया। लिपुलेख आप लोगों का क्या बात है, ठीक है। चपचारकुट फेस्टिवल हो गया, भटिंडा पंजाब हो गया, मतलब वैसी भटिंडा पंजाब, ठीक है, चलिएगा बढ़िया, ठीक है। लद्दाख में 22 जिले, 22 नहीं दो हैं, वो दो और दो बाईस हो गए होंगे, दो मिल गए होंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहां पर आप लोगों का जो श्रद्धा रिवर है वो आपका किसके, उत्तराखंड है, याद रखेंगे, ठीक है। पोंग जलाशय हिमाचल प्रदेश है। बुलर लेक आप लोगों की कहां पर है, जम्मू कश्मीर है, ठीक है। और लद्दाख में सबसे बड़ा नेशनल पार्क आप लोगों का क्या है, हेमिश नेशनल पार्क है। ये चीजें आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन आ जाएगा, बांग्लादेश ने 3 पॉइंट अरब डॉलर के अपने सबसे बड़े ऋण पैकेज सौदे पर किस राष्ट्र के साथ में हस्ताक्षर किए हैं? तो यहां पर आप लोगों को समझना है कि जो बांग्लादेश है उसने अपना सबसे बड़ा जो लोन लिया है वो किससे लिया है, आंसर कर देंगे, रशिया से लिया, चाइना से लिया, इंडिया से लिया और जापान से लिया है। तो बांग्लादेश का जो सबसे बड़ा, अब मैं बांग्लादेश के बारे में सारी चीजें बता दूं तब तक आप इसका आंसर कर दीजिएगा। ये जो बांग्लादेश है यहां पर एक, अगर हम बात करेंगे, एक मेला हुआ था, एकुसी मेला, ठीक है, तो ये आप लोगों का बांग्लादेश में हुआ था। एक आप लोगों का जैसे हज यात्रा होती है हमारी, वैसे एक इल्तिजमा होता है, तो वो भी आप लोगों का क्या है, कहां पर हुआ था, बांग्लादेश में कंडक्ट हुआ था। तो यहां पर आंसर तेरह का डी, तेरह का डी, इसका तो चलो सही बता रहे हैं, ये तो इंडिया है पक्का, इसीलिए मैं रुक गया था। तो यहां पर आपका जो आंसर आ जाएगा जापान आ जाएगा, लेकिन इंडिया नहीं आएगा यहां पर भी। अब एक बात मैं आपको बता देता हूं, देखो ध्यान से समझेंगे। ये जो आप लोगों का क्या कहते हैं जापान है, तो इसको कितने सालों के लिए लोन, तो आपको पता लग गया थ्री पॉइंट अरब डॉलर, ये आप पढ़ लोगे, लेकिन आपको अगर पूछा जाएगा तो कितने सालों के लिए, 20 सालों के लिए, और 10 साल का ग्रेस पीरियड है, तो ये कितने साल हो जाएंगे, ये हो जाएंगे 30 साल आप लोगों के। तो 30 सालों के लिए दिया गया है। अभी 10 लोकोमोटिव इंजन भी दिए थे किसने, भारत ने दिए थे 10 लोकोमोटिव इंजन, ठीक है। तो जापान आप लोगों का यहां पे आंसर बनेगा और 30 सालों के लिए दिया है। रशिया, चाइना, इंडिया, इनको अभी के लिए छोड़ दीजिएगा। ओके, समझ में आ रही है सारी चीजें, क्लियर है मेरी तरफ से? चलो आगे बढ़ जाते हैं फटाफट से। अगर आपसे पूछेंगे छत्रसाल स्टेडियम, सर इसका नाम क्यों आ गया, क्या वैसे ही क्वेश्चन रख दिया? नहीं। Chhatrasal stadium is located in which state, तो आपका जो छत्रसाल स्टेडियम है वहां पे आप लोगों का 15 अगस्त का कार्यक्रम होता था दिल्ली का, लेकिन इस बार नहीं होगा, रद्द है वहां पर। तो आप लोगों का आंसर क्या बन जाएगा, जो छत्रसाल स्टेडियम है हमारा कहां पर है, दिल्ली दिल्ली दिल्ली। यह बात आप लोगों को याद रखेंगे, ठीक है। कोई डाउट है तो यहाँ पे बताएं, एक बार थम्सअप दिखा दीजिएगा सारी चीजें। ये जो लास्ट के क्वेश्चन होते हैं ना बड़े अच्छे होते हैं, ठीक है। और एक बार जल्दी से लाइक की संख्या फटाफट से ऊपर कर दी जाए। अगले क्वेश्चन के बाद हम स्टेट पढ़ेंगे और स्टेट के बाद हमारा आगे की चीजें होंगी। तो यहाँ पे जो राजीव त्यागी हैं उनका हाल ही में निधन हो गया। कौन थे वो? तो राजीव त्यागी कांग्रेस के लीडर थे, एक टीवी डिबेट के बाद उनका निधन हो गया, तिरपन साल के थे। तो आंसर बन जाएगा पॉलिटिशियन। तो राजीव त्यागी क्या थे? आप लोगों के एक पॉलिटिशियन थे जिनका निधन हो गया हाल ही में, याद रखेंगे, ठीक है। छत्रसाल दिल्ली दिल्ली दिल्ली, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो चाइना हैंड इन हैंड है, रशिया एवीआई, बहुत बढ़िया, मतलब यही आप लोगों से चाहिए। और उसके बाद क्या है आप लोगों का, ये आज के दो तीन और आप लोगों के अपॉइंटमेंट है उनको देख लेंगे। प्रमोद भसीन को भारतीय आर्थिक अनुसंधान परिषद के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। तो जो आपका Indian Council for Research on International Economic Relation है, तो उस पर आप लोगों का किसको, प्रमोद भसीन को आर्थिक अनुसंधान परिषद के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। ये चीज आप लोगों को क्या रख लेनी है, याद रख लेनी है, वन लाइनर के तौर पे है, अपॉइंटमेंट है आज का, ठीक है। चलिएगा, तो प्रमोद भसीन है हमारे। उसके बाद आगे बढ़ेंगे तो यहां पर देखिएगा सोना मोंडल, सोना मोंडल जो कि आप लोगों का अगर इनके बारे में बात करेंगे तो जो हमारा Steel Authority of India Limited है, मतलब सेल की मैं बात करूंगा तो सेल की जो नई आप लोगों की अगर मैं बात करूंगा एक तरीके से प्रमुख बनी है, हेड बनी है, तो उनका नाम क्या है, सोमा मोंडल है। तो ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट बनेगा क्योंकि वन लाइनर के तौर पर, लेकिन अपॉइंटमेंट है जो कि मैं आपको बाद में ही कराता हूं। तो दोनों चीजें बनने लग गए, बढ़िया शानदार। उसके बाद है आप लोगों का अब हमारा जो उत्तर प्रदेश है, तो उत्तर प्रदेश के आज आ, कुछ Current Affairs है उसको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे उत्तराखंड सबसे पहला आप लोगों का जो राज्य है उत्तर प्रदेश को टच करता है, ठीक है। और यहां पर आप लोगों को क्या दिख रहा है, ये ये कहा क्या दिख रहा है यहां पर आपको, क्या दिख रहा है ये? तो ये जो आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा है ना ये, तो यहां से आप लोगों की क्लास चल रही है लाइव, ओके। तो मतलब देखिएगा सबसे ऊपर ही है हम, ठीक है। तो यहां पर आप लोगों का है, ये है भैया एक देश जिसका नाम है नेपाल, जो कि बॉर्डर शेयर करता है, ठीक है, भारत के साथ में। यहां पर आ जाएगा मध्य प्रदेश, यहां पर आ जाएगा राजस्थान, ठीक है, यहां पर आ जाएगा दिल्ली आप लोगों का, यहां पे आ जाएगा हरियाणा, और ये आ जाएगा मध्य प्रदेश, और ये आ जाएगा झारखंड, ये है बिहार, और ये है छत्तीसगढ़। तो यहाँ पर आप लोग क्या कर सकते हैं, अपना अपना जो डिस्ट्रिक्ट है वो भी देख सकते हैं। तो कुल मिलाकर के पिछहत्तर जिले हैं, यहाँ पर हम लोग आपको देख सकते हैं, ठीक है। चलिएगा, दिख रहा है ना आप लोगों को यहाँ से लाइव, ठीक है। What about Jharkhand, Jharkhand is very nice state, ये वो तो झारखंड भी पढ़ाएंगे और झारखंड पढ़ा चुका हूं मैं एक बार पहले भी, ठीक है। जब तक सब पूरे नहीं हो जाएंगे तब तक नहीं पढ़ाया जाएगा, ओके। चलिएगा आगे बात करेंगे तो यहां पर ये चीजें कल भी पढ़ाई थी तो आज फिर रिपीट कर लेते हैं दस चीजें। कैपिटल लखनऊ हर कोई जानता है, चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ जो नहीं जानता वो भी जानता है।
यहाँ पर गवर्नर आनंदीबेन पटेल है, अभी तो इनको ही नहीं पता कि मैं वहां की गवर्नर हूं क्योंकि अभी मध्य प्रदेश में है ये। फॉर्मर फॉर्मेशन 24 जनवरी 1950 को हुआ था। लेजिस्लेटिव असेंबली 404 है, विधानसभा 404 है, लोकसभा 80 है यहाँ पर। अपर हाउस जो है वो आप लोगों के 31 है और जिले जो हैं वो आपके 75 हैं, ठीक है, जिसमें जिला गाजियाबाद भी है, ठीक है। और जो आपका क्या कहते हैं इलाहाबाद, यहाँ की हाई कोर्ट है जो प्रयागराज में है आप लोगों की, और जो जस्टिस गोविंद माथुर हैं आप लोगों के, वो चीफ जस्टिस हैं हमारी हाई कोर्ट के। समझ में लग गया, ठीक है, चलेगा। उसके बाद है आगे, तो यहां पर देखिएगा, अगर कोई आप लोगों से ये पूछने लगे कि ट्वेंटी थर्ड नेशनल यूथ फेस्टिवल कहां पर हुआ था, तो ये हमारा लखनऊ के अंदर हुआ था। कहां पर हुआ था? लखनऊ के अंदर, ठीक है। तो दो चीजें याद रखनी है, एक आपका ट्वेंटी थर्ड जो नेशनल फेस्टिवल है वो कहां पर हुआ था? लखनऊ। कल मैंने रिसर्च इंस्टीट्यूट आपको पढ़ाए थे, ठीक है, तो आज मैं आपको इसका Current Affairs पढ़ा रहा हूं, ठीक है। तो आपको जो क्या कहते हैं नेशनल यूथ फेस्टिवल आपका जो हिंदी में भी है, बेफिक्र रहें, लखनऊ उत्तर प्रदेश में आयोजित तेईसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव, तो कौन से नंबर का था? तेईसवां था, पांच दिन चला था, ध्यान रखेंगे। इनोग्रेट किया था नरेंद्र मोदी जी ने। अब अगला बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मार्क कर लेंगे। तो यहां पर देखिएगा क्या पूछा जा रहा है, टू विलेज नेमली आपका बहादुरपुर और खेरी वीरन of Uttar Pradesh has said to be become India's first model sports village. मतलब इंडिया के पहले मॉडल स्पोर्ट्स विलेज का नाम हमें बता दीजिएगा। तो इंडिया के जो पहले दो मॉडल स्पोर्ट्स विलेज हैं वो आप लोगों के उत्तर प्रदेश के हैं, बहादुरपुर और खेरी वीरान। ये दोनों आप लोगों को याद रखने हैं। आपका होमवर्क ये बनता है ये किस डिस्ट्रिक्ट के अंदर आते हैं, चलेगा। जो यूपीएसआरटीसी है, उत्तर प्रदेश जो स्टेट रोड ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन है, Uttar Pradesh state road transport corporation है आप लोगों का, ये आप लोगों की लॉन्च की थी इसने दामिनी हेल्पलाइन, किसके लिए? For women in Uttar Pradesh. तो दामिनी हेल्पलाइन आपकी कहां पर थी? उत्तर प्रदेश के अंदर थी। ये भी आप लोगों को क्या रखना है, याद रखना है, ठीक है। उसके बाद तीसरा आ जाएगा Uttar Pradesh government announce to build 121 एकड़ जू नेम्ड अशफाक उल्ला खान। तो जो अशफाक उल्ला खान के नाम पर जू बन रहा है वो कहां पर है? उत्तर प्रदेश में, और जो कि आप लोगों का 121 एकड़ का है, ये भी याद रखना है। उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट इंप्लीमेंट मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना, जिसके अंदर 2 लाख रुपए किसान को दिए जाएंगे। तो मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना ये हमारी उत्तर प्रदेश की है, याद रखेंगे। कोई डाउट है तो आप लोगों को यहाँ पे मुझे बता देंगे। और ये पॉइंट आपके बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ढूंढ करके लाया था, तो ये पांच पॉइंट आपको आज पढ़ने हैं। टाइम एक्चुअल में ओवर हो चुका है। अभी हम मिलेंगे वापस अपने किसमें, स्टैटिक जीके शो में, तो जहां पर आप लोगों को, लेकिन कल ओपेक के मेंबर कंट्री मैंने पूछे थे, अब आप होमवर्क करोगे नहीं तो कैसे काम चलेगा, ओपेक के करने हैं, लेकिन इसके साथ में जोड़ दिया है सार्क भी मैंने। तो सार्क के मेंबर कंट्री और ओपेक के मेंबर कंट्री, कल हम सार्क के बारे में और ओपेक के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन आपको इसके बारे में बताना पड़ेगा, ये आपका होमवर्क है, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। सेशन कैसा लगा जरूर बताएंगे। आज इंपॉर्टेंट डांस आपके महत्वपूर्ण नृत्य पार्ट वन है, उसको आकर के आप लोग देख लेंगे। और आपका ये जो सेशन है वो कितने बजे, सवा सात बजे आपके उसमें होगा, पांच मिनट लेट हो जाएगा, सात बीस तक ये आप लोगों का सेशन मैं शुरू कर दूंगा। सेशन को लाइक कर दें, शेयर कर दें। और दोस्तों अभी जो डिस्काउंट ऑफर है वो है आप लोगों का थर्टी टू परसेंट का, जो आपकी अड्डा ऐप के थ्रू आप लोग ले सकते हैं या फिर adda247 डॉट कॉम पर जाकर के भी ले सकते हैं, जहां पे आपको एसएससी का महापैक मात्र और मात्र आपका सोलह सौ में है और ये बैच आपका नौ सौ के आसपास है। तो महापैक लेने में ज्यादा अच्छा है क्योंकि उसके अंदर लाइव क्लासेस भी हैं और दूसरी लाइव क्लासेस जो शुरू होंगी वो भी आपकी हो जाएंगी, वीडियो कोर्स भी है, टेस्ट सीरीज भी है, ई बुक्स भी है। तो कैसा लगा सेशन जरूर बताएंगे, अच्छा लगा। कल का सेशन स्पेशल सेशन होगा, पंद्रह अगस्त है, ध्यान रखिएगा। ओके बिल्कुल, आज बिल्कुल, हाँ जी हाँ जी बिल्कुल सिद्धार्थ जी, साथ में रहूंगा ना आपके, ठीक है। तो ये है आप लोगों का। आगे चलते हैं, सारा मतलब काफी सारी चीजें कवर हो जाती हैं आप लोगों की। सेशन को लाइक कर दें, शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पीडीएफ का जो लिंक है वो आप लोगों को कहाँ मिलेगा, आपके कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। Tata, bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत।